हेलो दोस्तों मैं हूँ ब्यावव और आप पहुच चुके हैं अपने फेबरिट चैनल बीट्स फॉर बयॉल जी पे अंतिम युद्ध 2021 का अगाज हो चुका है थोड़ा सा मैं लेट हो गया कुछ डिस्क्रिप्शन्स पे मुझे लिंक डालने थे नहीं तो बच्चे परिशा सारा कुछ मिल जाएगा आज पहला दिन है और पहले दिन हमारा जो चैप्टर है आजका वो है सेल दे युनिट आफ लाइफ यह सेल देुनिट आफ लाइफ है आज का important चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें हमें देखनी हैं, है ना, sorry भाई, उसके लिए जो 15 मिनिट में लेट हो गया, ठीक है, सेशन को अब स्टार्ट करते हैं, ओके, तुम्हारे पास क्या होना चाहिए, तुम्हारे पास NCRT होनी चाहिए, सबके पास होगी NCRT, सबके पास NCRT होगी, अंतिम युद्ध 2021, जैसे महाभारा जीती गई थी न, ऐसे ही, तुम्हें ये युद्ध जीतना है, जो ये अंतिम कुछ दिनों की युद्ध है, ठीक है, जो भी बच्चे अभी तक नहीं आ पाए, तुम्हारे फ्रेंड काफी लेट हो चुका था, तो उनको जल्दी से सेंड कर दो मैसेज, एक मिनट के अंदर हम लोग सेशन को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, ये स्केडूल जो है, ये सबको पता है, 6 अगस्त आज का ही दिन है, जब सेल दे उनिट अफ लाइफ आज स्टार्ट हुआ, सोलन अंबर इसका एवरेज वेटेज है, ऐसे ही सारे चैप्टर्स का स्केडूल तुम सामने देख सकते हो, 6 अगस्त, 7 अगस्त, 8 अगस्त, ऐसे करते हुए, ये जो हमारा क्रैस कुर्स है, ये पूरे चैप्टर्स हमारे 7 सेप्टेंबर को ये खत्म हो जाएगी पूरी तरीके से, 7 सेप्टेंबर 2021, इसके बाद 4 से 5 दिन जो हमारे पास बचेंगे, उसमें पूरी NCRT को एक अलग तरीके से रिवाइज करने की कोशिस करेंगे, यहां से स्टार्ट होता है, आज जो चैप्टर हमें देखना है, वो है सेल दा यूनिट आफ लाइफ, सेल दा यूनिट आफ लाइफ से टोटल जो कोशिस पूछे जाएंगे, वो चार, जितनी भी चीज़ें बता रहा हूं, सारी चीज़ें काम की होंगी, जितनी थियरी बताऊंगा, जो कोशिस आते हैं एक्जाम में, उस पे पूरी तरीके से फोकस करना, इतना टाइम हमारे पास नहीं होगा, कि हम लोग पूरी तरीके से डिटेल में मेकैनिजम सारी चीज़ों की समझें, इतना करवा दूँगा कि बायोलजी में, तुम आराम से सारे कुश्चन्स एक्जाम में तुम आराम से कर सकते हो, ठीक है, मैंने तुम से कल वादा किया था, कि सारा कम्प्लीट करवाँगा सेले बस, ठीक है, तुमने भी अपना वादा कम्प्लीट किया, मैंने तुमसे बोला था कि जादा से जादा लोगों के पास share करना और हमारा जादा बड़ा target नहीं था एक हजार बच्चों का target था वो तुमने पूरा कर दिया पिछले बार 3500-4000 बच्चों ने भी light देखा था पिछले 2020 की अगर तुम्हें बात याद होगी एक साड़े बारा जो भी स्टार्ट हुआ वो यूट्यूब पे डेली साड़े बारा की ही टाइमिंग होगी आने कैडमी पे दो special classes होंगी जो भी बिल्कुल free रहेंगी तुम्हारे लिए एक 3 बस कर 15 मिनट पे और एक होगा 7 बस कर 15 मिनट पे तीन बस कर 15 मिनट पे आज सेल चैप्टर का complete तुम्हारा टेस्ट होगा एक 45 मिनट का अभी तो मैं question साथ में करवाता चलोगा तुम्हारे उसके बाद साम में 7 पंदरा में 30 concept लगवग सीखेंगे हम जो एक्जाम के लिए बहुत important माने जाते हैं questions के थो सब लोग ready हैं वही चौल एक 1101 होगे इससे सुब क्या हो सकता है तो हम लोग start करते हैं आज के session को sell the unit of life इस पूरे paragraph में बिल्कुल आखरी time है ये इसको बिल्कुल finishing देती चली जाने है ना एक finishing दे दो ये आखरी time हमारा है बात समझ में आगी start करें जितने भी important चीज़े मैं एक line को skip नहीं करूंगा NCRT की एक एक line पर focus करना क्योंकि questions भी करवाने वाला हो ऐसा ना हो कि questions तुम्हारे गलत हो जाए समझ गया चलो बई start करते हैं इसका PDF मिल जागा चिंता मत करना जैसा नहीं तुम questions का screenshot ले रहे हो इसमें time waste मत करना जैसी class खत्म होगी इसकी पूरी PDF तुम्हें टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी टेलिग्राम मैंने वहाँ पर link डाल रखा है टेलिग्राम चैनल है beats for biology ठीक है सायद 19,000 बच्चे हैं लगबग अभी तो इसको तुम join कर लेना beats for biology को यहाँ PDF तुम्हें और link daily class की update वगरा मिल जाएगी ओके start करें चलो भई आज जोस पूरी रहनी चाहिए how is the jose पूरी jose आज जैसी maintain कर रहे हो न ऐसे ही आखरी दिन तक यह 12 सितंबर तक ऐसी जोस रहनी चाहिए बागी 13 से तो मज़े ही करने है भाई एक बार बस नंबर आजए कि हाँ 600 नंबर उपर आ रहे है बस confirm है सब कुछ ठीक है चाला भई पहला यह paragraph है इसमें सबसे important जो line है वो होती है Reductionist biology यह क्या होता है यह Reductionist biology बात बड़ी simple सी है जैसे Sail biology में हम क्या study करते है पूरे Sail को study करते है Sail का का काम क्या होता है Sail function कैसे करता है Sail का structure कैसा होता है वो सारे चीज़ों के study करते है Sail biology का ही एक branch है जिसको कहते है Reductionist biology अगर किसी भी Sail को अगर हम atom level पे देख रहे हैं बिलकुल bottom level पे देख रहे हैं तो वैसे study को reductionist biology कहा जाता है reductionist biology में अगर किसी भी living organism की हम study कर रहे हैं तो बहुत ही bottom level की आप्रोच हमारी होती है जिसको physical chemical आप्रोच होता है मतलब physical level पे भी study करना होगा हमें और chemical level पे भी study करना होगा इसे हम क्या बोलते हैं reductionist biology यह छुपी हुई line है यह वाली चीज तुम्हारी complete होनी चाहिए reductionist biology वाली question ऐसे बन सकता है the physical chemical approach to study and understand living organisms इसे क्या बोलोगे तो तो इसे नाम दिया जाए बिलकुल comment में answer आदना चाहिए हर एक paragraph के बाद question आएगा हर एक paragraph के बाद ऐसी तुम्हें याद हो जाएगी सारी चीज़े क्या बोलेंगे reductionist biology कौन से level पे approach करेंगे सबसे important line physical chemical approach physical level पे study करना होगा और chemical level पे study करना होगा तो ऐसे को क्या बोला जाएगा reductionist biology answer आ रहा है answer बस match करते चलना ठीक है बड़े सारे questions करेंगे हर एक paragraph के बाद next ये है जीन रामचंदरन neat में question यहां से भी आया हुआ है बात आती है रामचंदरन plot इनका नाम क्या है जीन रामचंदरन इन्होंने कौन सा plot दिया रामचंदरन plot ये जो रामचंदरन plot है ये कौन से चीज के structure को explain करती है तो रामचंदरन plot जो है वो protein के structure को explain करती है तुम जानते हो protein के कई structure होते हैं 1 degree, 2 degree, 3 degree, 4 degree तो रामचंदरन plot किसको explain करने का कोशिस करेगा तो protein के structure को explain करने का कोशिस करता है और इनकी क्या discovery है helical structure of collagen collagen भी क्या एक टैप का protein है जो animal world में सबसे ज़्यादा मिलता है collagen ये भी टैप का क्या है protein है तो रामाचंदरन plot protein को explain करता है और इन्होंने एक और चीज़ दी helical structure of collagen भी इन्होंने ही दिया है तो दो बातें यहां से तुम्हें याद रखनी है जो questions आया उडिसान एक 2019 में question ये था question देखें रामाचंदरन plot is used to confirm the structure of RNA, protein, triacyl triacyl glycerides और DNA answer सब का आ चुका होगा अभी just हमने बात किया है इसके बारे में बी तो answer क्या चला जाएगा तुम्हारा यहां पे protein चला जाएगा answer चलो भए next अभी यहां से यह chapter स्टार्ट होता है अभी तक हमें कितने point पे ले दो point पे ले एक मिला helical model जो collagen का और एक रामाचंदरन plot ने explain किया protein को और बाकी एक reductionist biology यहां से यह point स्टार्ट होता है ठीक है इस पूरे में अगर बात करें तो presence of the basic unit of life क्या हम इसे ही sale बोलते हैं दुनिया का ऐसा कोई भी living organism है जिसमें sale नहीं है दुनिया का अगर कोई भी living organism है जिसमें life है तो उसमें sale क्या मौजूद रहेगी sale किसी में एक भी हो सकता है किसी में sale का number एक से ज़्यादा भी हो सकता है तो जितने भी organism हैं सारे sales से बने हुए हैं जिनमें एक sale होता है वो unicellular कहलाता है जिसमें बहुत सारे sales होते हैं वो multicellular कहलाता है जैसे हम लोग multicellular हैं amoeba unicellular है bacteria unicellular के category में वो आते है simple suggestion what is the basic unit of life in all living organisms दुनिया के जितने भी living organisms हैं सब में basic unit of life की बात करें तो हमेशा sale को बोलेंगे अब यही पे 2-3 question देखें जरा सब अगर तुमसे पूछा जाता है यहाँ पे basic unit of taxonomical hierarchy basic unit of taxonomical hierarchy बताव answer क्या जाएगा यहाँ पे बोलेंगे हम लोग species क्या बोलेंगे species अगर तुमसे पूछा जाए basic unit of ecological hierarchy अगर तुमसे पूछी जाती है तो ecological hierarchy सब पूछे गए निट में गुश्चन ecological hierarchy का जो basic unit होता है उसे हम organisms कहते हैं ओके पूछा जाए basic unit of evolution evolution की अगर basic unit लुमसे पूछी जाती है तो evolution की basic unit को population कहते है क्या इस slide से चार कुछन त्यार हो गया इस slide से तुम्हारा चार कुछन त्यार हो जाना चाहिए basic unit of life basic unit of taxonomical hierarchy basic unit यही है largest unit तो kingdom को कहते है basic unit of ecological hierarchy तो organism हो गया basic unit of evolution तो population क्योंकि जब भी changes होनी है तो population level पे ही होती है clear है भाई सारे इसको note करने की ज़रुत ने इसकी PDF मिलेगे जब sale की पूरी PDF मिलेगे न तो तुम्हारा आम से बस slide को नीचे करते जाना scroll करते जाना और questions भी साथ में करते जाना revision हो जाएगा आराम से तुम्हारा answer B तुमने किया sale बात करते हैं what is a sale कोई भी unicellular organism है बताओ इसका survival possible है हाँ या ना अगर unicellular organism का survival possible नहीं होता तो क्या यह दुनिया में exist कर पाते नहीं कर पाते यह dünyा में exist इनका independent existence है possible बिलकुल है क्या दुनिया के सारे functions को perform करते हैं जो दुनिया में सारे functions हो रहे हैं तुमसे पूछा जाए क्या यह digestion कर रहे हैं हाँ excretion कर रहे हैं हाँ respiration कर रहे हैं हाँ मतलब यह सारे essential functions को perform करेंगे अब NCRT ने क्लाइन लिखा कि anything less than a complete structure of cell does not ensure independent living अब complete structure कहने का मतलब क्या अगर तीन चीजे किसी भी cell में मौजूद हो तो बूलेंगे कि वो complete cell है तीन चीजों में क्या होना चाहिए एक तो cell membrane होना चाहिए एक genetic material होना चाहिए चाहे वो DNA हो चाहे वो RNA हो इसके हलावा एक और चीज़ साइटो प्लाजम होना चाहिए अगर ये तीनों चीजें किसी भी cell में present है तो कह देना कि वो cell पूरी तरीके से complete है मैं पूछूंगा तुमसे क्या virus में तीनों चीजें present है तुम बोलोगे नहीं क्योंकि virus में साइटो प्लाजम अपना नहीं है तो virus एक complete cell नहीं है तो ये जो line बोली जा रही है कि anything less than a complete a structure of cell does not ensure independent living क्या मैं कह सकता हूँ ये line virus के बारे में बोल रही है NCRT bacteria में ये तीनों चीजें मौजूद है simple सी बात याद रखेंगे तो cell को तो structural or functional unit तो पहते ही है living organism की पूछा जाए cell को सबसे पहले किस ने देखा answer जाएगा Robert Hooke तो answer जाएगा Robert Hooke ठीक है पूछा जाए पहला cell सबसे पहले किस ने देखा Robert Hooke पहला cell wall किस ने देखा Robert Hooke पहला plant cell किस ने देखा Robert Hooke पहला dead cell किस ने देखा Robert Hooke बात समझ में आ गई पहला living cell किस ने देखा तो पहला living cell देखा है living hook ने पूरा नाम एंटॉन वोन living hook ठीक है बई रोबट ब्रॉन ने क्या देखा तो रोबट ब्रॉन ने discover किया निकलियस को, Robert Hook ने सेल को, Living Hook ने Living सेल को, Robert Brown ने निकलियस को किस चीज की invention तो electron microscope की invention जब हुई न, तो उससे और भी ज़्यादा details में चीजे को देखना चालू कर दिया तुमसे पूछा जाता है question कौन से ऐसे सेल ओर्गेनल हैं जो electron microscope की study के बात देखे गए, NCRT कहती है इंडोप्लाजमिक रेटिकूलम और राइबोजोम राइबोजोम और इंडोप्लाजमिक रेटिकूलम दोनों में डिटेल स्ट्रक्चर जो है वो देख पाए किसकी वज़ा से इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की वज़ा से ठीक है बई, देखते हैं कूश्चन तुम कर पा रहे हैं या ने, पहला कूश्चन yunicellular organisms yunicellular organisms पहला बोल रहा है not capable फिर बोल रहा है not capable फिर बोल रहा है are capable थोड़ी बनी कि हा बई सही हो सकता है but they perform some vital functions नहीं अरे सारे vital functions को perform करेगा जितनी भी उसकी जरुवत के लिए चाहिए वो सारे के सारे functions को perform करेगा समझ गया तो answer क्या जाएगा भई unicellular organism की अगर बात होगी तो are capable of independent existence and perform all the essential vital functions answer c select the incorrect statement anything less than a complete structure of sale does not ensure independent living एंट्वा लिविन हुक first one described a living sale रॉबर्ट ब्राउन discovered sale नई रॉबर्ट ब्राउन ने किसको discover किया है निकलियस को discover किया है बिल्कुल तुमारे दिमाग में छप जानी चाहिए question सबसे बेश तरीका है दिमाग में चीजों को छपने का क्या line पूछी जा सकती है answer अमारा क्या जाएगा c answer आ रहा है clear सबका next आ जाओ who first saw and described the live sale तो live sale को सबसे पहले किस ने देखा direct answer आएगा लिवन हुक ने देखा अब आ जाते हैं किस में sale theory में paragraph complete होनी चाहिए अब इस page की सबसे आखरी point sale theory कहानी 1838 की है और कहानी 1839 की है sale theory में हमें तीन डेट याद रखनी होती है एक तो ये डेट हो गया और एक और डेट याद रखेंगे 1855 ठीक है 1838 में scientist का नाम क्या है sliden क्या है ये german botanist तो काम किस पे कर रहे होंगे plants पे काम कर रहे होंगे इन्होंने एक बात करी कि दुनिया के जितने भी plants होते है वो सारे किस के बने हुए है cells के बने हुए है और जब काफी सारे cell मिलते हैं plant के tissue का formation करते है इसी टाइम पे एक और scientist थे जिनका नाम था श्वान कहानी कब की है 1839 उनकी कहानी कब की थी 1838 ये थे ब्रिटिस जोलाजिस्ट वो क्या थे जर्मन बॉटेनिस्ट कैसे याद रखेंगे श्वान बोले तो हंस होता है ना श्वान इंगलिस बोले तो Swan Hans Hans कैसे कलर का होता है White कलर का Hans को Botany में पढ़ोगी है Geology में पढ़ोगे Hans को Geology में पढ़ेंगे और कैसे कलर का White याद है गोरे हमारे देश में आया थे Britishers, White होते है Swan British Geologist Slidden ने किस पे काम किया Plants पे, तो German Botanist थे वो और ये British Geologist थे, उन्होंने किस पे काम किया, सिर्फ Plants पे Swan ने किस पे काम किया Geologist होते हुए भी Animal पे काम किया, और Plant पे काम किया, ये बात important है इन्होंने Plant पे भी काम किया और Animals पे भी काम किया इन्होंने बताया कि कोई भी सेल होती है ना और खासकर animal sale, animal sale में जो बाहर की जो outer layer होती है, वो बड़ी ही पतली होती है, इन्होंने नहीं बताया कभी कि उसे plasma membrane कहते हैं, NCRT लिखती है, which is today known as the plasma membrane, आज जो नाम से जाना जाता है, उसे plasma membrane कहते हैं, plant tissue पे भी इन्होंने study किया, तो देखा कि plant tissue का outer wall कौन सा है, sale wall, तो पता चला कि sale wall unique character होती है, plant sale की, sale membrane को unique character क्यों नहीं कह रहे हैं, क्योंकि दुनिया में सारे में तो sale membrane मिल रही, हमारे में sale wall नहीं होता, animal में कभी भी sale wall नहीं होता, तो animal का तो unique property है ही नहीं न, ये plants का unique property इसक swan ने proposed किया, swan और slidden दोनों ने नहीं, swan ने proposed किया, कि इस दुनिया के जितने भी animals और plants है न, सब sale के बने हुए हैं, और sale के multiples के बने हुए हैं, एक sale है, और इसी से multiply होकर सारे चीज़ बनते चले गए, एक से दो से, दो से, दो से, चार से, पूछा जाए, who proposed the hypothesis that the bodies of animals and plants are composed of cells and products, तो answer क्या जाएगा, सिर्फ swan जाएगा, slidden और swan दोनों की meeting होती है एक जगा पे, और दोनों मिलकर sale theory का पूरा का पूरा धाचा तयार करते हैं, पूरा एक structure तयार करते हैं, उससा structure को formulate करते हैं, ध्यान देना इस वर्ट को, अगर पूछे examiner, अगर पूछे कि sale theory को formulate किस ने किया, तो answer क्या जाएगा, slidden और swan, पूछा जाएगा hypothesis किस ने दिया कि animals और plant cells जो होते हैं, वो cells और product of cells के बने हुए हैं, तो answer जाएगा, श्वान, बात समझ में आ रही है, आगे देखो, लेकिन दोनों ने मिलकर क्या explain किया, कि ने cells कैसे form होते हैं, ये को explanation इसमें नहीं दिया गया, सबसे पहले किस ने explain किया, कि ने cells कहां से आते हैं, पुराने वाले cells है, किस ने किया, रुडॉल्फ वर्चो, important है, कब 1855 में, इन्होंने बताया कि ने cells पुराने वाले cells से आते हैं, जिसके लिए का statement दिया गया, omnis cellulis cella, exam में statement पूछा जाता है, कि omnis cellul एंसर लगाओगे, रुडॉल्फ वर्चो, अब बताओ, जो hypothesis दी गई थी, sliden और swan के through cell theory की, उसको इन्होंने क्या किया, modify किया, उसमें changes किये गए, अब अगर तुम से ये line पूछी जाती है, कि ये line किस ने दिया, कि दुनिया के सारे living organs are composed of cells and product of cells, तो ये दोनों का combined theory है, sliden और swan का, और ये पूछा जाए किस ने दिया, तो रोडल वर्चो ने 1855 में दिया, ये चीज़े clear हैं बिलकुल, बोलो भाई, सबका clear है ये, सरीन, अमन, खुशी, नबीला, उनाईजा, उर्वशी, भाविशा, सिल्पी, बहुत अच्छा, ठीक है, भाई, आजो question में right option, swan के regarding तुमसे पूछी गई है, क्या आ रहा है तुम्हारा answer, जल्दी से बिलकुल लगाओ, he reported that cells had a thin outer layer, which is today known as plasma membrane, unique character, body बने हुए है, cell के, answer all are correct, क्या आ रहा है सबका, answer A, answer A आ रहा है सबका, बिलकुल easy suggestion है, आगे चलो, cell theory was formulated पूछा है तुमसे, cell theory was formulated पूछा है, formulate किस ने किया, तो answer आ जाना चाहिए तुम्हारा A, आ रहा है सबका, slayden and swan ने formulate किया, याद रखना है यह चीज़, दोनों ने मिलकर formulate के 1838-1839 में जो experiment चल रहा था, आजो final, match the following, neat के famous question में आते है, match the following, living hook की बात करें, तो first saw and describe the living cell, Robert Brown की बात होगी, तो nucleus, slayden की बात होगी, तो यह, swan की बात होगी, तो यह, आ रहा है सबका answer, 1 का 1, B का 3, C का 4, answer सबका A आना चाहिए, A आ रहा है सबका, बिलकुल सही, चलें आगे, चलो गए, Omnicella is series generalization given by, यह जो generalization दिया गया, यह generalization की होने दी है, यह बात बतानी है तुम्हें, कि यह जो generalization है, यह generalization जो है, यह generalization किस दें दी, तो यह बात तुम्हें बतानी है, तो answer क्या चला जाएगा, answer चला जाएगा तुम्हारा D बात simple है answer क्या जाएगा वर्चो who proposed sale lineage इसी चीज़ को कहा दिया जाता है sale lineage कि sale always arises from pre-existing sale इसी को कहा दिया जाता है sale lineage तो ये भी बात किस ने बताई वर्चो ने बताई answer B वर्चो अगली कहानिय स्टार्ट होती है an overview of sale से कहानिय स्टार्ट होती यहां तक सबका clear है एक सकंट यहां तक सारी चीज़े clear है हाँ यहां तक सारी चीज़े clear है next आगे बढ़ते overview बड़ा ही simple सा है जो काम की बात है हो सुने onion एक plant sale है human एक cheek sale animal sale है कि इसमें sale wall होगा इसमें sale wall नहीं होगा microscope के अंदर दोनों को देखा गया onion sale को देखा गया तो पता चला sale wall है outer boundary उसके अंदर में हमें sale membrane मिली जब human cheek sale को देखा गया तो उसमें sale wall नहीं मिला सिर्फ एक outer membrane sale membrane मिली जो कि delimiting structure थी उस structure को पूरी तरीके से limit कर रही थी sale के अंदर देखा गया तो एक structure था जो पूरी तरीके से membranous structure था उस structure को हमने क्या कहा nickelis किस में मिला दोनों में मिला चाहे plant sale चाहे animal sale nickelis के अंदर क्या क्या चीज़े मिलती है जब मैं sale को देखने चला तो उसके अंदर में मैंने देखा तो अंदर में उसके nickelis मिला nickelis के अंदर में मैंने देखा तो chromosome मिला जब chromosome के अंदर में देखा तो DNA मिला DNA के अंदर में देखा तो gene मिला यह sequence बहुत important है यह बड़े से छोटे के sequence के तरफ चल रहे हैं समझ गया तो ये चीज याद रखना है हमे निकलियस कंटेंस दिक्रोमोजोम जो आगे जाकर क्या कंटेंड करता है दियेने को वैसे सेल जिसमें ये निकलियस मिलती है पूरी थरीके से मेंब्रेन से घहरी हुई इसे हम यूकेरियोटिक सेल कहते हैं और जिनके पास ये चीज नहीं मिलती जिनके पास ये चीज एपसेंट होता है उसे हम प्रोकेरियोटिक कहते हैं चाहे प्रोकेरियोटिक हो चाहे यूकेरियोटिक सेल हो दोनों में साइटोप्लाजम का रहना बहुत जरूरी है जो सेल के वालिम को अकुपाई करता है साइटोपलाज में in crt कहती है main arena है arena कहने का मतलब area बोल रही है in crt साइटोपलाज में एक ऐसा area है जहां पर बहुत सारे cellular activity चलते हैं कह दूँ बहुत सारे metabolic reactions चलते हैं चाहे plant चाहे animal हमने तो बात किया कोई भी complete sale हो उसमें तो ये चीछ चलेगी चलेगी बहुत सारे chemical reactions सेल में चलते रहते हैं साइटोप्लाज में ताकि सेल जिन्दा रहे तुमसे पुछा जाएगा question कि which is the main area where all the cellular activities takes place answer क्या लगाओगे साइटोप्लाज nucleus के अलावा जो eukaryotic cells होते हैं उनमें और भी membrane bond distinct structure मिलते हैं जोने organelles कहा जाता पूछी जाएगी बात तुमसे क्या कोई भी prokaryote में membranous organelles मिलते हैं तो जवाब होगा नहीं कोई भी नहीं मिलेगा उसमें कौन कौन से organelles eukaryotic cell में मिलते हैं endoplasmic reticulum golgi body या golgi complex lysosome, mitochondria, micro bodies और vacuoles prokaryotic cells के पास इन में से कुछ नहीं होता prokaryotic cell के पास endoplasmic reticulum है golgi body नहीं है lysosome नहीं है vacuoles नहीं है बात simple है आगे चले अच्छा, cytoplasm है क्या? हाँ, cytoplasm है ribosome है क्या? हाँ, ribosome है ribosome की बात करें तो non-membranous ribosome में कोई membrane नहीं होता अब बात आती है कौन-कौन से ऐसे हैं जिन में membrane नहीं होता मैं लिख दे रहाँ उपर में जिन में कोई membrane नहीं होता ribosome basal body centriol nickelolus और inclusion body ये बिलकुल याद रखना as it is इसमें कोई भी membrane नहीं मिलेगा membrane सब में क्या है? absent है बहुत important ribosome में कोई membrane होता है ribosome में कोई भी membrane नहीं है इसका trick क्या है? R, B, C, N, I रात भर chan नहीं chan क्यों नहीं रहा? वो तुम्हारे personal issue हो सकता है R, B, C, N, I ठीक है? तो ribosome basal body centriol nickelolus और inclusion body होगी बात simple है इनके पास कोई membrane होती है नहीं होती और double membrane किनके पास होता है? double membrane किनके पास है? mitochondria nickelis और chloroblast तो पूछा जाए ribosome किस में है? तो बोलोगे ribosome दोनों में है membrane है? नहीं होती अब बात करते हैं cell के अंदर में ribosome present होती है तो ribosome cytoplasm में भी होती है eukeridic cells की बात चल रही है ribosome cytoplasm में भी होती है लेकिन ribosome कुछ organelles के अंदर में भी होती है वो organelles कौन है? chloroplast के अंदर में वो चीज मिलती है plants में पाई जाती है mitochondria के अंदर में मिलती है जो plants animals दोनों में पाई जाती है फिर NCRT ने on पहले लिख रही है NCRT within फिर लिख रही है on अब ये चीज़ याद रखना endoplasmic reticulum पे जब ribosome मिलती है तो क्या उपर में मिलती है? तो उसे बोलते है rough endoplasmic reticulum और दो ऐसे cell organelles हैं जिसके अंदर में ribosome मिलेगा किसमे? mitochondria में और chloroblast में बात simple है animal cells के पास एक और भी membrane bond organelles होती है जिसे हम centrosome कहते हैं जिसे तुम centriol भी कह सकते हो दोनों में क्या difference है? आगे देखेंगे हम किसमें help करेगा centriol? cell division में plant में present या animals में present सिर्फ और सिर्फ animals में होते हैं plant में ये चीज नहीं पहे जाती cell की बात करें size में अंतर होता है shape में अंतर होता है activities में अंतर होता है बताओ neurons की size अलग shape अलग activities अलग RBC की size अलग shape अलग activities अलग होती है सबके example mycoplasma जो सबसे छोटा cell है जिसकी diameter बस इतनी है 0.3 diameter बहुत important है याद रखेंगे ठीक है आगे देखो length तो समझ गए 0.3 micrometer आगे bacteria की बात करें 3 से 5 micrometer जो सबसे largest है isolated अकेला है वो single cell कौन है ostrich का एग है multicellar की बात करें human के RBC की diameter लगब 7 micrometer होती है और सबसे लंबी cell nerve cell होती है cell की shape भी बहुत ज़्यादा vary करती है disc-like, polygonal अलग-अलग polygonal होगा columnar, cuboidal, thread-like और even irregular जबसे अमीबा जो ये line important है बारी जो cell की shape है वो किस पे depend करती है cell की shape किस पे depend करती है cell की shape depend करती है जैसा वो function करता है nerve cell का काम है रफतार में information को भेजना इसलिए nerve cell लंबी है देखते हैं question करकर choose the wrong option wrong option बताना है तुम्हें बताओ भे wrong option कौन सा लग रहा है जल्दी जल्दी बताओ क्योंकि questions भी कर रहे हैं थोड़े रफतार में करेंगे क्या बोल सकते ही हैं सबसे smallest नहीं सबसे longest हैं बात simple है answer क्या हो जाएगा D चलो भाई answer D आ गया इसका देखो इसका देखो चारस statement है total total चारस statement है जल्दी से बताओ चारस statement में तुम्हें कौन सा लग रहा है आ रहा है answer आ रहा है answer all क्योंकि सारे के सारे correct है यहां अभी जस्ट हमने यह statement देखी है सारे के सारे correct है यहाँ पे आओ next among the following cells in an ascending order of their size arrange करो ना जल्दी arrange the following cells जल्दी से cells को arrange करो कौन छोटा कौन बड़ा direct करना में direct answer दिखाऊंगा size बिलकुल याद होनी चाहिए तुम्हें answer आ रहा है सबका B B क्यों आ रहा है देखे जरा सा mycoplasma सबसे छोटा ostris सबसे बड़ा तो starting में 1 आएगा last में 2 आएगा ascending मतलब छोटा से बड़ा की तरह answer B अब बात आती है कि plant cell animal cell से अलग कैसे हैं यह तो basic से knowledge पे best day इसले बीच में डाली गई है यह plant cell में vacuole होता है इसमें vacuole बहुत ही छोटे size का होता है cell wall की बात करें cell wall इसमें होता है cell wall इसमें नहीं होता है chloroplast होता है chloroplast नहीं होता है तो जो best answer है हमारा वो answer क्या जाएगा वो answer जाएगा B क्योंकि इस पे दोनों बाते आ गई cell wall के बारे में और chloroplast के बारे में है ना simple सी बात चलो बई तो answer क्या जाएगा तुम्हारा answer जाएगा B clear है अब देखो ये बड़े important diagrams हमारी NCRT की देखो RBC round and byconcave दो दिखा रखी ये byconcave है ये round है ये देखो irregular shape के न amoeba जैसी लग रही होगी इसलिए बुलते है amoeboid columnar epithelial cells कहां मिलती है देखने को stomach में और intestine में टीशू मिलती है long and narrow होती है इस तरह से ठेक है अब आगे देखो लंबी-लंबी है लंबी-लंबी है और इसका exon तो और लंबा होता है branched और long है ये trackid है trackid कहां मिलती है plants में मिलती है trackids and vessels are the main water transporting elements NCRTK line gylam में ये चीज़ देखने को मिलती है trackids, vessels वगरा और mesophyll cells plant के पत्तों को देखोगे पत्तों के अंदर जो सबसे पहली चीज़ मिलती है microscope में वो mesophyll cell होता है mesophyll cell को खोलोगे chloroplast मिलेगी chloroplast को खोलोगे chlorophyll मिलेगी simple है देखते हैं diagram कितनों को याद हुआ diagram से ऐसे question बनेंगे हम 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 जल्दी से हम लो 45 page 45 page deal कर चुके हैं total 45,5 pages है चलो भई, जल्दी से लगो answer क्या आ रहा है बोलो, answer आ रहा है सबका C C आ रहा है सबका तो C आना चाहिए भई ये, ये आ रहा है A3L, X ही तो आ गया न हमारा X ही तो आ गया बात समझ में आ रही है simple से चीज है answer क्या जाएगा C, ठीक है भई next आ जाओ, देखो टेगराम जल्दी देखो बता इसके बारे में, ये दोनों के बारे में दोनों देखा तुमने अभी ये क्या है और ये क्या है A nerve cell है, सबको पता चल रहा है तो nerve cell को देखते हो लगाओ क्या लग रहा है तुम्हें answer Nerve cell को देखो और जल्दी से answer लगाओ Nerve cell को देखो और answer लगाओ जल्दी से हाँ बई, क्या ये long and branched है और ये long and narrow है answer क्या जाएगा D अच्छे से देख ले ना तुमने गल्ती कियोगी कई लोगोंने कई लोग इसमें गल्ती कर देते लोग and branched और इसमें long and narrow में, देख ले ना इसको अच्छे से answer D largest isolated single cell कौन है large bill को direct answer लगाओ ostrich egg है ना ostrich egg सबसे बड़ा आजाएं prokaryotic cells में चालो भाई, prokaryotic cells मज़ा आ रहा है मज़ा आ रहा है, line भी clear हो रही है questions भी लग रहे हैं, साथ में दोनों चीज हो रहा है, जो class में present है जल्दी से attendance तो लगाओ अपनी 1000 बच्चों ने अपनी attendance लगाई है 1500 बच्चे present है attendance लगाओ जल्दी से prokaryotic cell क्या मैं कहा दू monra की वो सारी कि सारे member prokaryotic cell होते हैं या ऐसा भी कहा दू monra में जो आता है वो bacteria बन जाता है चाहे कोई हो bacteria हो, blue green algae हो mycoplasma हो, कोई भी हो कह सकते हैं आराम से ठीक है, prokaryotic cells की बात करें, तो क्या ये bacteria है blue green algae है mycoplasma है और PPLO, बच्चों को बड़ा लफड़ा होता है भई mycoplasma में और PPLO मैं समझो ज़रा क्या है बात mycoplasma एक परिवार है जैसे सर्मा खांदान एक परिवार है, सर्मा खांदान का एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम है छोटू, mycoplasma एक सर्मा खांदान है, जिसका एक छोटा सा बच्चा है, छोटू छोटू का नाम रखा गया PPLO pleuro pneumonia like organism तो दोनों में सबसे छोटा कौन PPLO, दोनों में ऐसे कोई भी option दे, सबसे छोटा, PPLO होगा PPLO ना दे, तो mycoplasma होगा they are generally smaller, बड़े छोटे छोटे होते हैं, और जो छोटे होते हैं ना, उनकी multiplication rate बहुत ही जादा, बड़े रफतार में वो multiply करते चले जाएंगे, eukaryotic cells बड़े होते हैं, multiplication rate उतना जादा तेजी से multiply नहीं करते हैं, bacteria को देखो ना 20 minute में divide कर जाती है, हमारी human की cells, laboratory condition में 90 minute लगा देती है गलात, इस्त लगाती है 90 minute, और इस्त लगाती है 90 minute, और human की cell 24 घंटे लगाती है कहां फर्क है देखो, इतना जादा फर्क है आस्मान जमीन का, bacteria को लगे, 20 minute cell को divide करने में, और इंसानों को लगे 24 घंटे लगे, फर्क बहुत जादा है they may vary greatly in shape and size में काफी अंतर होता है चार basic shape के bacteria होते हैं rod shape, bacillus spherical, cocus comma shape, vibrio classification में भी है prokaryotic cell को देखो तो the organization of the prokaryotic cell is fundamentally similar even though prokaryotic prokaryotes exhibit a wide variety of shape and function, अब एक बात को देखना जितने भी हमने prokaryotic cells देखे ना चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो isrecha coli हो, चाहे वो streptocos bacteria हो, hemophilus inflangi हो, salmonella typhi हो कोई भी हो, अगर वो prokaryote है तो सब में similar organization ही देखने को मिलेगी, सब में वही सब cytoplasm वही होगा, सब में वही सब genetic metal वगरण जादतर होती है लेकिन prokaryotes की बात करें, तो क्या shape और function में क्या अलग-अलग मिलेंगे जैसे 4 हमने shape देखे ना तो अलग-अलग मिला, function जब देखेंगे तो कई सारों का function होगा light energy low photosynthesis करो कई सारे होंगे, बुलेंगे नहीं हम से photosynthesis हो नहीं पाता, भगवान ने हमें chromatophore दी ही नहीं भगवान ने हमें chromatophore में photosynthetic pigments दी ही नहीं, हम नहीं कर पाएंगे photosynthesis, वो दूसरे में dependent रहते हैं जब parasite के तोर पे, तो ये बात हुई चलो भई, अब ये paragraph पे ओ, इसमें size बड़े important है, size को देखो typical का मतलब होता है common एक common eukeridic cell को देखोगे न, तो कितने macrometer का होगा, 10 से 20 micrometer का होगा, एक ऐसा cell beach का nucleus है, इससे जुड़ा endoplasmic reticulum वगरा है, mitochondria वगरा सब available है mitochondria हो गया यहाँ पे, और यह चीज होगे तुम्हारी golgi body वगरा, और यहाँ से lysosomes वगरा, nickel rank, typical eukeridic cell 10 से 20 micrometer का होता है typical bacteria, 1 से 2 micrometer PPLO जो बहुत छोटा है लगभग 0.1, पहले 0.3 दिया था, तो समझ गया होगे mycoplasma एक खांदान है उसका member PPLO जो छोटू है 0.1 micrometer का, viruses तो सबसे छोटे, अरे यार दिखते नहीं है uniceller तो दिखते ही नहीं उसमें virus सबसे छोटा ठीक है, जो दिखता नहीं है यहाँ पे तो ये कुछ diagram के comparison यहाँ पे दे रखे हैं procaridic cell के पास cell wall होता है दुनिया के जितने भी procaridic cell है सब के पास cell wall होती है एक को छोड़ कर और वो एकलाता member कौन है एकलाता member कौन है वो एकलाता member है वो mycoplasma, तो याद रखेंगे mycoplasma के पास cell wall नहीं होता और cell wall shape को देने का काम करती है mycoplasma में जब cell wall है ही नहीं तो क्या body flexible होगी कभी इदर, कभी उदर क्या वो जोकर जैसी लगेगी तभी तो बूलते हैं जोकर अब दी प्लांट किंगड़म flute जो भरे की अंदर में उसको cytoplasm कहते है prokaryotes में कोई well defined nucleus नहीं मिलता nucleus के जगा पे यहाँ पे structure को nucleoid कहते है या इसको ही genophore कहते है या इसको ही incipient nucleus कहते है कई सरे नामे fibrillar nucleus वगरा कहते है ज़्यादा popular यह है और यह है genetic material is basically naked बूली जा रही है क्यों naked बूली जा रही है बात इस बात को समझे naked यहाँ पे क्यों बूली जा रही है क्योंकि हमारी जो genetic material है वो DNA है वो 2 meter की DNA होती है एक अगर human के single cell की बात करे तो वैसे 2.24 होता है 2 meter ले ले लेते हैं ऐसी 2.2 या 2.2 meter 2 meter का होता है cell कितने size की है DNA यह रही यह DNA इसमें इस तरह से लपेट दिया जाता है तो किसमें लपेट आ गया histone protein में तो इसलिए कहते हैं हमारी तो अच्छे से है लेकिन इसमें वही histone protein नहीं होती है तो the genetic material is basically naked यहाँ पे कोई भी nuclear membrane भी नहीं होता है इनमें बाहर से कोई दिवारे इसमें नहीं मिलेंगे उसके लिए NCR ने लिखा यहाँ पे genomic DNA किसको बोला गया है जो main DNA होता है वो किसमें present रहेगा nickelide में तो जो genomic DNA होता है उसकी character bacteria में कितने chromosome मिलेंगे बस एक chromosome हमारे में 23 pair मिलती है ओफियो ग्लॉसम में 1024 मिलता है apple में total 34 मिलती है सारी बाते मैं diploid के बारे में कह रहा हूँ अगर बात करें maze में तो 20 मिलता है ऐसे ही अगर बात करें potato में तो potato में कितना मिलेगा 48 मिलेगा यह सारा data NCRT के table है reproduction in organism वहाँ पे दे रखा है और कैसा DNA होगा circular तो याद करो feature कैसा होगा circular DNA होगा bacteria का और उसमें कितने क्रोमोजोम होंगे बस उसमें एक क्रोमोजोम present रहेगा और पूछा जाए इसमें histone protein है तो बोलोगे नई इसमें histone protein देखने को नहीं मिलती histone protein क्या होता है इसमें absent होता है ठीक है अब सुनो इनका जो main DNA था उसको क्या बूला गया genomic DNA चलो ठीक है bacteria के पास एक DNA आ गई उसके अलावा भी इसमें एक और DNA होता है जिसको क्या बूला जाता है plasmid तो पूछा जाए कितने type के DNA मिलेंगे bacteria में बोलेंगे दो कौन-कौन एक तो genomic DNA मिलेगा और एक और कौन सा एक genomic DNA दूसरा plasmid plasmid बहुत important है क्या मैं plasmid को कह दूँ plasmid are extra-cromosomal क्योंकि एक तो main DNA था ही उसके अलावा भी एक चीज present है तो ये जो plasmid होते है ना सिंपल सी बात है हमारे अंदर आ गया ना एंटिबाटिक खाते जाओ असर नहीं पड़ेगा जल्दी तो plasmid काफी strong है इनकी मान कर चलते हैं plasmid है ही नहीं आराम से डाला आराम से मर गया तो काफी सारे जो parasitic bacteria आनो उसमें plasmid भर-भर कर मौजूद होती है तो ये चीज़ याद रखेंगे ये resistance to क्या देता है एंटिबाटिक्स देता है और bacteria को phenotypic character देता है मिस बहुत सारे चीज़ों से बचने का इसके पास एक character मौजूद होता है higher classes में तुम पढ़ोगे कि plasmid कहीं तो इस्तमाल बायो टिकनलोजी में होता है याद करो ना PBR 322 इसमें P क्या है plasmid की तो बात करते हैं plasmid कुछ और नहीं डिये नहीं तो है सिंपल सी बात याद रखेंगे nuclear membrane देखने को हमें eukaryotes में मिलता है nucleus के बाहर में prokaryotes में हमें कोई भी nuclear membrane नहीं मिलती no organals like the ones in eukaryotes are found in prokaryotic cells except for ribosome ये बात बिलकुल गाट बांद लेना इतनी important line है ये prokaryotic cells में कोई भी cell organals नहीं मिलेंगे जो चीज हमें eukaryotes में मिले बस एक चीज ही दोनों में common है और वो चीज common क्या है ribosome वैसे तो ribosome भी पूरी तरीके से common नहीं है क्योंकि हमारे में जो ribosome मिलती है मतलब ये उukaryotes में वो 80S की मिलती है और बैक्टरिया में 70S की मिलती है prokaryotes के पास कुछ something special है किस फॉर्म में inclusion के फॉर्म में ये inclusion term बहुत important है inclusion क्या है हम अपने खाने को glycosine के फॉर्म में store करकर रखते है plants अपने खाने को starch के फॉर्म में store करकर रखता है ठीक है लेकिन plants अपने खाने को inclusion body के फॉर्म में store करकर रखता है इनके पास एक special चीज और भी होती है जो sale membrane से ही उबरा हुआ पार्ट होता है यह जैसे यह पार्ट है और यहाँ से ऐसे ऐसे structure मिलती है इसी structure को हम मिशोशोम कहते है cell membrane की ही folding होती है एक मिशोशोम और एक और आगे chromatophore देखेंगे दोनों उसी की in folding होती है मिशोशोम की बात करें एक special characteristic है prokariot का जैसे बोलते है न सांसों की जरूरत है जैसे जिन्दगी के लिए वैसी मिशोशोम की जरूरत है सांसों के लिए समझ गया है सिंपल सी बात याद रखेंगे जो cell membrane की क्या है in folding cell question करते हैं जल्दी जल्दी से go through the following statement and then select correct option for prokariotic cells they are generally smaller than eukaryotic cells they multiply more rapidly than the eukaryotic cells they are represented by all आ गया चलो भे next question जल्दी जल्दी से करें next question जल्दी जल्दी से करें typical bacteria की बात की जाएगी एक से दो micrometer viruses की बात की जाएगी बड़े छोटे हैं A का B 2 का D 3 का P P A लो बड़ा ही छोटा 0.1 3 का C बतला answer 1 आ गया next which of the following is not a characteristic of prokariotic cell prokariotic का कौन सा characteristic नहीं होगा prokariotic का कौन सा characteristic नहीं होगा जल्दी से बताओ prokariotic का कौन सा characteristic नहीं होगा वही simple है जल्दी से लगा एंसर D आ रहा होगा एंसर D है ना membrane born organs नहीं मिलते उसपा next सारा चीज करेक्ट है about plasmant एक चीज को छोड़ कर एक चीज को छोड़ कर क्या होगा सारा चीज करेक्ट है एक को छोड़ कर जल्दी से लगाओ आ गया सब कर D हाँ replication में मदद करेगा क्या नहीं एक्स्ट्रक्रोमोजोमल होता है और किसी भी चीज में मदद नहीं करेगा ये और किसी भी चीज में मदद नहीं करेगा ये next इस बार साइज में गलतिया नहीं होनी चाहिए हाई आ गया सबका एंसर आ रहाँगा C C आ गया सबका कैसे माइकोप्लाजमा है तो ये हो गया तुम्हारा B का M बूल रहा है लगा सकते हो तुम्हारा उनसे ये जल्दी से लगाना देखना जल्दी से लगाना भी which of the following is enveloped by a nuclear membrane बतो भी ना नदीज है न किस क्यूंकि सब में है न यार सब में टीपिकल बैक्ट्रिया की बात करें तो nuclear membrane नहीं है इसमें नहीं है virus में नहीं है answer d mini bacteria have a small circular dna outside the genomic dna ये जो छोटे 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 dna को क्या कहा जाएगा इन छोटे छोटे DNA को क्या कहा जाएगा तो इन छोटे छोटे DNA को plasmids कहते हैं ठीक है चलो which is not found in prokaryotic cell prokaryotic cell में क्या नहीं मिलेगी बस तो prokaryotic cell में तो एक ही चीज नहीं मिलती ना prokaryotic cell में तो एक ही चीज नहीं मिलती ना nuclear membrane answer B अब आ जाते हैं यहां से cell envelop और इनके कुछ modifications ठीक है अब जादतर सब में नहीं जादतर में most prokaryotic cells जैसे bacterial cells इनके पास chemically complex cell envelop होता है chemical का बना हुआ एक complex सा structure होता है complex से structure को क्या बोलते है complex से structure को क्या बुलाया जाता है तो complex से structure को बुलाते हैं यहां पे cell envelop बुलाते हैं ठीक है cell envelop में total कितनी layer होती है तो total तीन layer होती है loosely bonded है या tightly bonded है तो यह चीज यहां पे tightly bonded होती है सबसे बाहर में जो होगा उसे glycocalyx कहेंगे जो बीच में होगा उसे cell wall कहेंगे जो सबसे अंदर में होगा उसे plasma membrane कहेंगे जितने भी layer है सबके अपने अपने काम है लेकिन तीनों मिलाकर एक single protective unit बन जाती है सिंपल सी बात है bacteria की बात करें bacteria को दो group में classify किया जा सकता है on the basis of difference cell envelop में सब में क्या होगा difference देखने को मिलेगा इसके basis पर difference हो जाएगा किसी में दिवारे मोटी हैं किसी में दिवारें पतली मिलेंगी और दूसरा है sustaining procedure कोई gram positive test को देगा कोई gram negative देगा मतलब जैसे AC gram एक scientist का नाम था उन्होंने ये gram procedure जो technique है उसको निकाला था इसके बार में detail हमें नहीं जानना बस दो तरह के bacteria होते हैं जो gram positive जो color को रखते हैं same color को सुरू से लेकर last तक रखते हैं उनको gram positive जो रंग बदल ले वो gram negative है glycocallix सबसे बाहर की दिवार को glycocallix कह रहे थे glycocallix की बात करे तो glycocallix का composition और glycocallix की जो ठिकनेस होती है glycocallix जिस शीज से बना है उसकी मोटाई जितनी होगी सब में क्या करता है वो चीज अलग अलग bacteria में glycocallix का जो safe है वो सब में अलग-अलग होता है ठिकनेस इसमें अलग-अलग होती है slime layer नाम सी पता लग रहोगा पतली-पतली layer की बात की जा रही है slime layer है यहाँ पे इसके बाद बात किसकी की जा रही है capsule तो पतली कौन होगी मोटी कौन होगी यह important है मारे लिए पतली, slime layer मोटी, capsule होगी ठीक है भई ठीकन टफ कौन होगी capsule पतली कौन होगी slam layer अब बात बतारी NCRT sale wall का क्या काम है sale wall क्या structure देने का काम करती है sale को save देने का काम करती है strong structural support भी देती है bacteria को ताकि bacteria फट न जाए ताकि bacteria collapse न हो जाए फट न पानी भर कर फट न जाए और ताकि वहाँ पे collapse भी न कर जाए तो sale wall क्या provide करता है एक structure provide करता है याद रखता है ये बात sale membrane bacteria की कैसी selectively permeable किसी में semi permeable लिखी होगी कर लें selectively permeable ये बात ध्यान रखना कभी भी तुमसे पूछा जाए plasma membrane के बारे में चाहे दुनिया में किसी की plasma membrane हो वो selectively permeable होगी animal cells या plant cells या bacterial cells outer side के साथ ये interact करती है membrane का structure दोनों का similar होता है eukaryot का और prokaryot का तभी तो बूल रहे हैं selectively permeable याद रखना एक special membranous structure होता है जिसको हमने मेशोशोम कहा था भी बताया था ने इस तरह से in foldings होती है sale में उसी को क्या बोलता है मेशोशोम which is formed by the extension of plasma membrane sale के अंदर होती है बाहर नहीं अंदर होती है ये जो extensions होते हैं ये तीन सेप के हो सकते हैं तीन सेप में ट्रिक याद रखेंगे तलाई वाख है ना तलब T4, Tbules, L4, Lamele, V4, Vecicle ये तीन तरह के shape इसमें देखने को मिलते हैं तो याद रखेंगे मिशोशोम को तलब लगी है respiration की सांस लेने की तलब लगी है है ना तो TLV यहाँ पर याद रखेंगे चार काम होते हैं इसके पहला काम sale wall secretion या sale wall formation दूसरा काम मिशोशोम का DNA replication और तीसरा काम daughter cells में भी distribute हो जाना DNA replicate करकर यह सब एक ही काम है भई यह वाला जो है ना यह एक ही काम है तीसरा काम respiration चौथा काम enzyme का secretion वगेरा और इसमें होता क्या है कि surface area को भी increase कर देता है जिससे अंदर में जो enzymatic content है वो काफी ज़ादा क्या हो जाते हैं increase होने का काम करते हैं और बात करें prokaryotes में चीज क्या मिलेगी prokaryotes में mesosome की तरह क्या मिलेगा prokaryotes की तरह chromato 4 मिलती है यह बात याद रखना क्या मिलेगी chromato 4 मिलती है ठीक है भई simple सी चीज यहाद रखेंगे chromato 4 के बारे में ok prokaryotes की अगर बात की जाए तो स्यानो बैक्ट्रिया की अगर बात करें तो यह cytoplasm में membranus extension मिलती है जिसमें क्या भरा रहता है जिसमें pigments भरा रहता है बैक्ट्रिया की सेल motile भी हो सकती है non motile भी हो सकती अच्छे एक चीज और chromatophore किसमें मिलेगा सैनो बैक्ट्रिया अभी तक दोनों बड़े important point है कौन-कौन से एक तो बात रही mesosome के बारे में और एक बात रही chromatophore के बारे में दोनों बड़े important point यहाँ पे है इसका main काम respiration इसका main काम photosynthesis यह दोनों main पूछे जाते हैं बैक्ट्रिया के से motile non motile हो सकती है अगर वो motile है तो वो चल पाएंगे तो उनके पास क्या रहेगी flagela रहेगी क्या मिलेगी flagela flagela के नंबर दुनिया के सारे बैक्ट्रिया में same मिलेगी क्या नई same नई मिलती different मिलेगी बात समझ में आ रही है different मिलती है सब में किसी में नंबर भरी पड़ी है peritricus flasla बोलते हैं किसी में नंबर एक है तो monotricus बोलते हैं नाम बड़े सारे हैं बैक्ट्रिया के जो flasla होती है इसके total कितने पार्ट होते हैं ये बड़ा important है filament, hook और vessel body तीनों में लंबी कौन filament filament is the longest portion and extends from the sail surface to the outside की तरफ मिलेगी flasla के अलावा इसमें पिली मिलेगा और fimbry मिलेगा ये दोनों का काम motility में होता है क्या ये दोनों का काम चलने में होगा क्या नई पिली और fimbry का जो काम होता है वो चलने में नहीं होता ये सबसे important line है do not play a role in mortality चलने में help नहीं करेगा बाहर के निकले हुए structure हैं ये ये पिली की बात करें reproduction में मदद करती है ये क्या है कौन सी protein की बनी होगी pyeline protein की बनी होती है tubal shape का होता है special protein pyeline का बना हुआ होता है एक और होती है fimbry fimbry क्या होता है वो समझो ज़रा सा शुबा में brush करते हैं हम लोग brush करते हैं तो जो brush पे fiber जैसे structure निकले होते जिससे दातों को घिसते हैं वो bristles होते हैं ऐसे ही bacteria के surface के बाहर में ये चीज होती है अब bacteria कहीं घूमने जा रहा है ट्रिकिंग कर रहा है अब bacteria को लगा भाई बहुत swim कर लिए अब थोड़ा सा ठहर जाते हैं तो चैटानों से चिपकने के लिए चैटानों से attach होने के लिए bacteria में क्या मिली fimbry मिली एक काम ये मिला इंबरी के कितने काम हो गए दो चिपकने के लिए और जाकर host tissues पे चिपकने के लिए और बाकी चैटानों से attach होने के लिए और देखते हैं questions which one is correct about मेशो शोम मेशो शोम के बारे में कौन सा correct है जल्दी से बताएं bacteria का characteristic है बिल्कुल सारे सही लग रहे होंगे तुमको आजो सारे सही लग रहे हैं भई हाँ बताओ भई किसके बारे में ये बात है ऐसे भी question पूछी जाती है it is the extension of plasma membrane into the cytoplasm it helps in cell wall formation DNA replication respiration secretion process increase the surface area of plasma membrane तो सारे काम किसके हैं मेशो शोम के answer C most procaridic cells particularly the bacterial cells इनके पास क्या होगा इनके पास क्या होगा बात समझ में आ गई होगी chemically complex cell enveloped complex होती है answer B next आ जाओ आगे आगे चलें most of the bacterial cell enveloped consists of most of the bacterial cell enveloped consists of NCRT की पहली लाइन यही थी most आपके पास क्या मिलेगा जल्दी से बताओ वही most के पास क्या मिलेगा यह चीज simple है answer क्या जाएगा C tightly bonded three layered complex cell enveloped which of the falling pair is mismatched mismatched glycocalyx capsule slam layer भी हो सकता है pilee का काम reproduction में cell wall की बात करें prevent from bursting फ्लैजला पिली और फिंबरी सर्फिस स्ट्रक्चर अब थोड़ा सा बात समझे जड़ा सा वह पाईली वाला सकता है गलत होगा वह mismatch हाँ इसका देखो थोड़ा सा समझना इसका बात reproduction थोड़ी सी अलग चीज हो जाती है जो मैंने कहा ना भी जैसे एक होती है sex पिल लगी ठीक है ऐसे इसकी काम बड़े सारे होते हैं इसमें क्या होता है ना generating metal का वैवैसे transfer करने में ही काम आता है बीच में conjugation tube होता है उसकी वज़ा से ये काम हो पाती है ठीक उसकी वज़ा से ये काम हो पाती है तो पूरी तरीके से नहीं बोल सकते कि जो piley होता है उसका काम reproduction में होगा ये पूरी तरीके से जरूरी नहीं है इसलिए वहाँ पे piley reproduction में help नहीं करेगा तो ये बात याद रखना ठीक है जैसे एक होता है एफ पिलाई होता है फर्टिलीटी पिलाई तो वह help कर सकता है उसमें mismatched है ठीक है आगे आओ बोला गया not true about fimbrie fimbrie के बारे में कौन सा करेक्ट नहीं है जल्दी से लगो fimbrie के बारे में कौन सा करेक्ट नहीं लग रहा तुम्हें पाइली की शीज का बना था पाइलीन प्रोटीन का ऐसे fimbrie भी प्रोटीन के बने हुए होता है पैलिकल तो चीज ही यूगलीना में मिलती है ना यूगलीना के बाहर में सेल वाल नहीं मिलता उनमें ये चीज मिलती है ना देखने को तो ये क्या चला जाएगा तुम्हारा They form पैलिकल ये गलत है D Bacteria को दो ग्रूप में classify किया गया है किस basis पे ये चीज की गई है Bacteria can be classified into two groups on the basis of किस basis पे ये चीज किया गया है तो ये किया गया है तुम्हारा दो basis पे किया गया है फिर्स्ट और सेकेंड बेसिस पे किया गया है answer D जाएगा बैक्टेरिया फ्लैजला की बात करें टोटल जितनी पार्ट होती है उन्में से एक नहीं होगा इन में से वो कौन नहीं देखने को मिलेगा जल्दी से बताओ वो कौन नहीं देखने को मिलेगा इसमें से तो बात करेंगे यहाँ पर माइक्रोटिबल नहीं होती भी नहीं होगा विच लेयर ओफ सेल इन्विलब ऐसा कौन से लेयर है जो की बैक्टरिया को सपोर्ट तो देही रहा है साथ में बस्टिंग और कॉलाप्सिंग से बचाएगा एंसर सेल बॉल बैक्टरियल सेल्स की बात करें यह जल्दी से देखो जल्दी से देखो वई सिंपल है एंसर आ रहा है डी सबका सबसे बाहर में ग्लाइको कैलेक्स उसके बाद सेल बॉल उसके बाद सेल मेंब्रेल और यह सबका एंसर डी आ रहा है क्या डी आ रहा है तो बिल्कुल सही हो तो वीजोब दी फॉलिंग इस इंकरेक्ट लगाव भी जल्दी से इंकरेक्ट कॉन सा है लाइन याद हो जाएगी डबल डबल पूछा गया यहाँ पे इंकरेक्ट कॉन सा होगा इंकरेक्ट यहाँ पे कॉन सा होगा तुमसे यह पिछा गया है तो क्या in correct हमारा D हो जाएगा बोलो D होगा ना एंसर क्या है D हमारा which of the following is seen online prokaryotic cell जो सिर्थ prokaryot में मिले हमने बात की थी दो चीजे common होती है prokaryot यू karyot में एंसर क्या जाएगा दो चीजें जो common होती है एंसर क्या जाएगा ribosome चलो ये लगाओ भई जल्दी से लगाओ जल्दी से अंसर क्या जाएगा ग्लैकोकेलिक सबसे बाहर वाली हाँ ग्लैकोकेलिक लूज कैपसूल होगा नहीं लूज तो स्लाइम लेयर होगा ये भी चीज गलत लिख रखी है एक special structure plasma membrane मनाता है mesosome कहते है a small bristles like fiber answer A, D, E क्या पुछा है भई अच्छा wrong पुछाएगा B और C answer C आ रहा ना सबका answer C आ रहा होगा सबका चलो भई bacteria so range in the number of arrangement of flasolab bacterial flasolab is composed of how many parts अभी जस्ट देखा है तुमने how many parts जल्दी से लगओ answer how many parts तो total हमने देखा 3 parts देखने को मिलती है 3 parts में कौन सा part देखने को मिलेगा तो 3 parts में यहाँ पे filament, hook और vessel body answer D चलो जल्दी से देखो incorrect पूछा गया तुमारा incorrect पूछ रहा है incorrect कौन सा है लग गया incorrect देख लो जल्दी से incorrect है ना भई C क्यों क्योंकि हमारी cell membrane bacteria की cell membrane दोनों क्या है structurally क्या है similar है जैसे eukaryotes के होते है longest portion नाम flagella का longest portion नाम flagella का longest portion की बात करें क्या हो जाएगा filament answer A आ जाते हैं next topic में ribosome और inclusion body की बारे में अगर मैं बात करो तुमसे prokaryotes के बारे में तो prokaryotes में ribosome कहां जुड़े होते हैं plasma membrane से जुड़े होते हैं ठीक है associated within the plasma membrane of the cell diameter याद रखेंगे 15 से 20 कितने sub unit के बने होते हैं पहली ये देखें ribosome जो मिलेगा prokaryote में वो 70S मिलेगा 70S दो चीजों से मिलकर बना है 50S प्लस 30S maths वाले इसे बोलेंगे गलत है bio में यही चलती है 80S 60S प्लस 40S maths वाले बोलेंगे गलत है bio में यही सही है दोनों को जोडने के लिए कौन से element का काम होता है magnesium ion का होता है दोनों मिलाकर 70S बन जाएगी ribosome पूछी जाए कौन सी चीज़ बनेगी हमेशा protein बनेगी क्या बनेगी हमेशा protein बनेगी बहुत सारे ribosome है एक लंबी सी mRNA की होती है strand इस पे सब ribosome बैड जाते है यह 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 और ribosome मिलकर क्या बनाएगा protein बनाएगा तो बन्बी सी polypeptide की chain बन जाती है तो बताओ जब बहुत सारे ribosome इकठा हो गए नाम बोल सकते हैं poly ribosome बहुत सारे ribosome आ गए जब poly ribosome हमने कहा लगा नाम बहुत बड़ा लग रहा है छोटा करो polysome inclusion body हमारे अंदर stored food glycogen plant में starch bacteria में inclusion body reserve material इसमें stored जो होती है cytoplasm में वो इस form में कोई भी membrane से घिरा हुआ नहीं होता तो cytoplasm में free में मौजूद रहता है कहीं से membrane है नहीं तीन चीज़े याद रखेंगे CPG जैसे हमारे अंदर glycogen होता है ना तो इनके अंदर inclusion body का नाम क्या है तो इनके अंदर नाम है synofacian granules phosphate granules और glycogen granules यह तीनों नाम बड़े important है ठीक है भई gas vacuum की बात करें कहां कहां मिलेंगे blue green में purple bacteria में और green bacteria में green photosynthetic bacteria जैसे blue green algae वगरा में gas vacuum present है यह gas vacuum का का काम क्या होगा buoyancy में help करेगा कई भी तुम tear ने जाते हो देख ट्यूब मिलती है ट्यूब मिलती है तुम रंग भी रंगी चूज करते हो हमें तो pink वाली देना हमें white वाली देना हमें red वाली देना बस उसका काम क्या है तुम्हें डूबने नहीं देता यह सब चीजे नाचुरली बैक्टरिया में प्रेजेंट है gas vacuum डूबने नहीं देगा उन्हें question करे question करे select the incorrect statement incorrect कौन है जल्दी से बताओ incorrect कौन है जल्दी से बताओ भी incorrect कौन सा लग रहा है longest है भई सही है prokaryotes में 70 है associated with plasma membrane कोई भी यहाँ पे incorrect नहीं answer D फिर से पूछा incorrect 50, 30, 70 polysome बहुत सारे ribosomes ही सिर्फ होते हैं क्या साथ में MRN भी तो होगा ना messenger RNA भी तो साथ में होगा ना B वाला गलत है ना which of the following statement is false बोलुक false कौन है prokaryotic cell inclusions के लिए they are a storage granules in the cytoplasm ठीक है they are membranors हमने कहा रहे membrane तो होगा है नहीं ribosome में vessel body में centriol में nucleolus में inclusion body में यह पाचों में नहीं मिलते हैं membrane कभी देखने को they are membranors तो statement गलत है B आओ आगे eukaryotic cells मैंने कहा ता prokaryotic cells पे monra को रख दो monra के अलावा जो कुछ भी है protista, plant, animal, fungi सारे क्या है eukaryotic cells eukaryotic cells में बटवारा गजब का mitochondria ने कहा यह जगा मुझे दे दो chloroplast ने कहा यह जगा मुझे दे दो lysosome ने कहा यह जगा मुझे दे दो बटवारा बहुत अच्छा होता है compartmentalization extensive है बटवारा बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें क्या है membrane प्रेंट बैक्टरिया में कोई बटवारा है यह नहीं मान का चलो बैक्टरिया गरीब है और जो eukaryotic cells है वो क्या है अमीर है eukaryotic cells के पास nucleus बहुत अच्छी मिलेगी जिसके बाहर में nuclear membrane मिलेगा जिससे nuclear envelope कहते है eukaryotic cells के पास complex locomotory और cytoskeletal structures भी होती है complex locomotory चलने के लिए cilia वगरा भी होता है यह cilia कभी भी बैक्टरिया में नहीं देखने को मिलेगा cytoskeletal structure cytoskeletal skeleton cytoskeleton मिलती है ना microfilament microtable intermediate filaments इनकी genetic metal किसमे होती chromosome में होती है दुनिया के सारे eukerodic cells identical नहीं है plant cell अलग animal cell अलग protista अलग, fungal cell अलग सब अलग अलग देखने को मिलेगा ना plant और animal cells different होते है former possesses मतलब plant के बारे में बोला जा रहा है plant में क्या क्या है plant मैं CIID तीन चीज़े बता रहे है cell wall, plastid और बड़ा बड़ा vacuol animal की बात करें ये तीनों चीज़े animal में नहीं होती animal के पास centriol होता है जो अलमुष सारे plant cells के पास absent होती है तो काम की चीज़ क्या याद रखेंगे plant में तीन चीज़े मिलती है जो animal में नहीं मिलती cell wall, chloroplast और बड़ा बड़ा vacuol animal cell में ऐसा क्या मिलता जो plant cell में नहीं है centriol या centrosome के दो बात समझ में आ गई लोकोमोटरी का मतलब होता है सुमिल चलने वाल है उसको लोकोमोटरी कहते है the eukaryotes includes the eukaryotes includes सारे answer D there is an extensive compartmentalization of cytoplasm through membrane-bored organelles in all except in all except सब में मिलेगा ये compartmentalization बटवारा सब में देखने को मिलेगा prokaryotes में कोई बटवारा देखने को नहीं मिलता plant cells differ from animal cells in having क्या दोनों में फर्क है plant cells differ from animal cells in having किस शीज का फर्क है तो फर्क है बड़ा बड़ा vacuum का, plastic का, cell wall का ए, आ रहा है न सबका answer आ रहा है बड़े-बड़े vacuum, plastic और cell wall का diagram को अच्छे से देख लेंगे diagram में कहां पर क्या है labeling important है इसकी ठीक है, ये कौन सा cell है plant cell, कैसे समझें, मोटी-मोटी दीवारे मिल रही है, तो ये plant cell ही कहते हैं इनको ये animal cell का diagram है यहाँ पर तुम्हें microvilli देखने को मिल रहा है ये चीज नहीं होती हमें plant cells में pro-caridic ribosome, आप कुछ mixed question है जल्दी यल्दी से करना एक portion हमारा cell का complete हो गया एक portion और बच रहा है pro-caridic ribosome क्या मिलेगा तो क्या मिलेगा भाई, तो 70S मिलेगा C larger sub-unit pro-caridic ribosome का कौन मिलेगा जैसे एक था कौन सा 50 और एक कौन सा था 30 बड़ा कौन 50 answer C the size of the pro-caridic ribosome अभी just देखा हमने ये दोनों तो बिल्कुल clear कर सकते हो भाई कि आया नहीं वो 15 तो बात करेंगे तो कितना आ जाएगा C 15 by 20 nanometer आएगा 25 मत करना 15 by 20 आएगा pro-caridic ribosome हमेशा कैसे होते हैं 80, 100, 70, 45 pro-caridic ribosome हमेशा कैसे होंगे 70S, eukerotic, 80S क्या जाएगा 70S answer आगे हमारा से बहुत सारे ribosome जब single MRN पे attached रहेंगे ऐसे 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 तो बताओ उसको क्या नाम बोलेंगे उसके लिए नाम होगा polysome और एक और नाम polyribosome answer D clear है? चलो sale organal present in both pro-caridic और eukeridic बार-बार repeat हो रहा है answer बोलो दोनों में जो present है ribosome centrioles और centrosomes कहां मिलेंगे देखने को? centrioles, sale division का काम होता है plants में ये नहीं देखने को मिलती है तो कहां मिलेगा ये चीज ये चीज मिलता है किसमें मिलेगा? animals में हमने कई बार बात की कि ये जब भी मिलेगा तो कहां मिलेगा? animal sales में मिलेगा ठीक है? answer B diagram को देखे भाई diagram को देखकर answer लगाएं क्या चीज present है यहाँ पे? लगा पाते हो तुम? देखो अच्छे से देखो इसको पहले तो बताओ कौन सा sales है plant sales या animal sales plant है या animal है जल्दी से बताएं plant sales है या animal sales है जल्दी से बताओ diagram देखो diagram देखो जल्दी से तो answer बताओ अब यह answer बताओ आगे है सब कही है B आ रहा है सब का answer देखो क्या क्या चीज यह बताई जा रही है यहाँ पे देखो जा रहा है जल्दी से A बताई जा रहा है लाइससोम के बारे में C बताया जा रहा है Mitochondria के बारे में B बताया जा रही गॉल्सी बोडी के बारे में E Plasmodismeta तो इसको देख लेना अच्छे से जिसकी भी गलती हुई है तो एक तो diagram उतनी अच्छे से clear नहीं है है तो plant से लिए उतनी अच्छे से diagram ये clear नहीं है ठीक है वो मैं समझ सकता हूँ एंसर क्या जाएगा भी बी जाएगा ठीक है Plasmodismeta कहा होती है Sail Wall जो होती है उनके बीच में जो छोटे छोटे पोर होते हैं वही तो Plasmodismeta है Animal cells do not possesses Animal cells के पास क्या नहीं मिलेगा Plasmodismeta Sail Wall के पास था Plasmodismeta Sail Wall के पास था Sail Wall तो Animal का फीचर होता नहीं है तो जब Animal का फीचर होता ही नहीं है तो एंसर क्या लगा होगे तुम एंसर क्या लगा होगे Plasmodismeta बात सिंपल है ना बहुत अच्छा एंसर Plasmodismeta Which one occurs in both Procarotic और Plant cells अब अलग है Procarotic और Plant cells के बारे में Lysosome, Cloroplast, Cell Wall और Mitochondria Lysosome दोनों में Cloroplast क्या दोनों में Cell Wall क्या दोनों में तो बोलेंगे हाँ Cell Wall दोनों में एंसर C C A Plant cell has Plant cell के पास क्या मिलेगा बड़ा बड़ा Vacule Large Central Vacule और Resid Cell Wall एंसर A आव इस डियाग्राम को देखो इस डियाग्राम को देखो इस बार गलत मत करना इस बार गलत मत करना तुम आदा पोर्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है जल्दी से करें फिर स्टार्ट करेंगे हम लोग प्लाजमा मेंब्रेन Recognize the figure and find out the correct matching Correct matching बताएं क्या लग रहा है Recognize the figure and find out the correct matching जल्दी से बताव भी क्या लग रहा है answer A देखो ना microvilli है तो A में centriol कैसे हो जाएगा यही सोचो ना A में centriol तो हो ही नहीं सकता C में centriol हो सकता है क्योंकि centriol का structure हमेशा 90 degree पे मिलेगा answer A आना चाहिए बैस अपका answer A आ रहा होगा C में कौन है centriol A में बताई जा रही परोक्सिसों A में बताई जा रही microvilli F ठीक है answer सबका A आना चाहिए कई लोगों का आ भी रहा है और गजब A अब आते हैं topic cell membrane वो जो prokaryot वाला portion हुआ ना उसमें mesosome, chromatophore, inclusion body और 70s और glycocallics, slime layer, capsule वगरा ठीक है cell wall bursting, collapsing वाला ठीक है और पहले उसके plasmant gazzup की point है यह सब पाच्छे point जो है ना gazzup के आते हैं question है ठीक है मैं शुसों के वो चारो काम सबसे important cell respiration मज़ा आ रहा है यहां तक line by line complete होगे NCRD की, अब हम लोगों चलेगे किसमें cell membrane में कई नाम से पुकारते हैं cell membrane, plasma membrane, universal membrane, bio membrane, plasma lemma वगरा कई सारे नाम इसके होते हैं ठीक है भई, cell membrane यहां से भी एक question आने के chances बनते हैं cell membrane से या cell wall से अभी इसको अच्छे से पढ़ेंगे पहले cell membrane का यह जो page है ना पहले इसको cover करेंगे फिर जो अगली page में fluid mosaic model और active transport, diffusion वगरा है उसको cover करेंगे ठीक है भई भई, likes बढ़ते रहने चाहिए बस अभी तक 1.5 के likes है likes बढ़ती रहनी चाहिए ठीक है, मैं इदर energy लगा रहा हूँ तुमारे energy उदर और पढ़ाएं में लगती रहने चाहिए आओ, start करते हैं cell membrane कहानी की तोर पे सुने lifetime चीज़े याद रहेंगे membrane का detailed structure electron microscope की जब discovery हुई 1950 के आसपास उसकी बाद ही देखी गई थी क्या देखा गया human का RBC किसी और का RBC ना ही human की RBC देखी गई उसकी chemical study की गई और उससे scientist ने plasma membrane का पूरी तरीके से possible structure को पता लगाया जब ये structure हमने देखा तो पता चला कि cell membrane में lipid होते हैं और cell membrane में protein होती है cell membrane में क्या है cell membrane में lipids है cell membrane में protein है बात समझ में आ गई major lipids, lipids भी है protein भी है ज़्यादतर कौन है protein कितनी परसेंट 52% protein कितनी परसेंट 52% protein मिलेगी 40% lipid मिलेगा exam में भूल जाते हो तुम 52% protein कैसे P protein P से penta भी होता है penta का मतलब 5 आज से याद रखोगे 52% ठीक है lipid भी मिलती है protein मिलता है maximum amount में जो lipid मिलती है उस lipid का नाम क्या है उस lipid का नाम है phospholipid मिलती cholesterol भी है लेकिन maximum amount में जो मिलती है वो चीज़ क्या मिलेगी lipids मिलेगी और lipids में भी खास क्या phospholipids मिलेगी तो ये चीज़ याद रखेंगे जो कैसे layer में arranged होती है यह एक लेयर उपर, एक लेयर नीचे, बाय लेयर इसको बोलते है, यह देखो एक उपर एक नीचे, यह क्या है, उपर नीचे, लिपिट्स के बाय लेयर यहाँ पर है, बीच में जो मैंने बनाया, यह प्रोटीन है, फिर मैंने यहाँ पर बाय लेयर तुम्हें दिखा दिया, बार बार मैं एक चीज़ कर रहा हूँ कि जो सेल के अंदर का environment है उधर साइटोप्लाज मौजूद रहेगा सेल के बाहर में भी flood रहेगा जिसे extra cellular flood के नाम से जानते हैं क्या मैं ऐसा कहा दूँ दोनों तरफ पानी ऊपर भी पानी नीचे भी पानी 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 के तरफ हेड मतलब हेड को पानी से प्यार है टेल को पानी से डर लगता है इसलिए वो अंदर की तरफ चुपा हुआ है बताओ ये head है पानी से प्यार है तो polar कह दो पानी से प्यार है hydrophilic हो जाएगा बात समझ में आई tail के लिए कुछ बाते लिखू तुम खुद बोलोगे head बोला तो नीचे tail, polar था नीचे तो उपर non-polar ओ नीचे hydrophilic तो tail क्या रहेगा hydrophobic ये तीनों टर्म समझ में आई ऊपर नीचे की बात यहाँ पर हमें याद रखनी है ठीक है आगे देखो by layer बहुत important है monolayer में होगा क्या? नहीं हमेशा क्या मिलेगा? by layer lipids arranged होते हैं within the membrane polar head कहा होगा हमेशा? बाहर की तरफ, head हमेशा बाहर बाहर कहने का मतलब जो बूला जा रहा है ना अंदर की तरफ नहीं होगा अंदर तो tail हो रहा है ना और hydrophobic tail हमेशा कहा मिलेगा? अंदर में tail हमेशा अंदर में polar वाला बाहर में ऐसे मैं बोल दूँ देखना cell membrane में tail अंदर में hydrophobic part अंदर में इसके खारण क्या होता है? non polar tail अंदर है तो non polar tail जब अंदर है तो क्या इस पानी से तो बच गया ना aqueous environment से बचने के लिए tail अंदर में चिप जाता है tail को मज़ा ही नहीं आता पानी से tail अंदर में चिप जाता है ये बात याद रखेंगे phospholipid major component था और पूछा जाए प्रोकेरियोर्ट में कौन प्रोवाइड करेगा? अस्टैबलिटी तो वहाँ तो कॉलिस्ट्रॉल नहीं होती वहाँ कौन प्रोवाइड करेंगे? hopenoids, ठीक है? सब में अलग-अलग होती है fungi में argosterol, plants में phytosterol इतना याद को ना काफी है कॉलिस्ट्रॉल stability प्रोवाइड करती है और bacteria में hopenoids जब आगे investigation किया गया तो पता चला कि cell membrane के पास carbohydrate भी होते है protein और lipid की ratio vary करती है जब human की RBC को देखा गया तो पता चला कि 52% protein है और 40% lipid है तो एक बात जल्दी से बताओ नर्व cell भी देखेंगे तो क्या 52% protein मिलेगा वहाँ पे जरूरी नहीं है नर्व cell में lipid जादा नर्व cell में lipid का प्रशंट है 40 से जादा होगा ठीक है अब बात आती है protein के कितने part होते हैं तो protein के 2 part होते हैं एक integral protein करते हैं extraction ease of extraction मतलब आराम से निकाल सकते हैं जो अंदर धसा हुआ है निकालना मुस्किल होगा जो बाहर में है आसानी से निकाला जा सकता है ठीक है integral और peripheral इसका नाम में बूल दो integral का internal protein और peripheral का external में बोल सकता हूँ ठीक है peripheral protein की अगर बात करें तो बाहर मिलेगी ये चीज़ integral protein की बात करें तो चाहे तो पूरी तरीके से अंदर धसा होगा नहीं तो आधा आधा धसा होगा कैसा धसा होगा देखो जरा क्या ये पूरी तरीके से धसा हुआ लग रहा है protein प्रोटीन क्या ये आधा आधा धसा हुआ लग रहा है यही हुई integral और peripheral प्रोटीन बाहर में जो प्रोटीन है वो peripheral है जो अंदर में धसा हुआ है वो integral प्रोटीन है जो प्रोटीन के ऊपर में जो sugar है इसे glycoprotein कहते हैं जो lipids के ऊपर में sugar है इसे ही glycoprotein कहते हैं जिसको गॉल्जी बाड़ी बनाने का काम करता है और बाकी जो cholesterol है ये stability provide करने का काम करता है इसे fluid mosaic model कहते है और यहाँ पे कितने layer मिल रहा है यही चीज़ को तो दिखा रखा है ना इसने गौर से देखो जब diagram को तो लगेगा हाँ heat तो बाहर है यह diagram को imagine करते वक्त यह चीज़ ख्याल रखेंगे कि एक ऐसा cell है जिसमें इस वाले portion को तुम्हें जूम करकर दिखाया गया है तो इसके अंदर cytoplasm इसके बाहर extra cellular fluid मौजूद रहेगा clear है भाई आगे चलें आओ कुशन करें cell membrane का detailed structure 1950 में किस-किछ खोज से मिला था किस चीज की खोज हुई थी उसके बाद मिला था तो बात करेंगे electron microscope की खोज हुई थी c best material कौन है cell membrane को study करने के लिए best membrane कौन है study करने के लिए जल्दी जल्दी से लगो answer क्या बोलेंगे rbc of human a next बायो chemical investigation जब reveal किया गया तो cell membrane किस की चीज़ों का बना हुआ होता है क्या पता लगाया गया cell membrane किन-किन चीज़ों का बना हुआ होगा तो हमने पता चला कि cell membrane protein का भी बना हुआ है lipids का भी बना हुआ है और carvohydrate का भी बना हुआ है जल्दी सिक बाप percentage बोलेंगे सब लोग साथ में protein का 52% lipids का 40% जो बचा हुआ 86-8% है वो carvohydrate का rbc में ऐसा ही होता है इन cell membrane lipids है रहें जी न बाय लेयर मोनो लेयर मल्टी लेयर बोलो न बाय लेयर ठीक है the most abundant lipid in the cell membrane सेल में lipids तो बहुत है सबसे ज़्यादा कौन है सबसे ज़्यादा कौन है सेल में lipids बहुत सारे सबसे ज़्यादा phospholipid d lipids are arranged within the membrane with अब दिखू इसमें फस्ते हैं बच्चे कहां कौन होगा तुम बस दिमाग लगो lipids are arranged within the membrane with polar head outer side tail inner side तो यह चीज तुम्हें लग रहा होगा answer c जा रहा है क्या और आएसी answer क्योंकि उसमें लफडा हो गया उपर वाले में देखो polar head outer होना चाहिए न टेल inner होना चाहिए वो तो गलत हो गया head और tail दोनों बाहर की तरफ थोड़ी है तेल तो अंदर की तरफ है न देखो न टेल अंदर की तरफ है answer c आजाओ जल्दी से percentage भूलोगे नहीं percentage भूलोगे नहीं जल्दी से बताओ RBC की percentage बतानी है 40% lipid 40% lipid और 52% क्या मिलेगा हमें protein answer c c depending on the ease of extraction के basis पे membrane proteins को classify हमने कितने पार्ट में किया बताओ membrane protein को हमने कितने पार्ट में classify किया दो पार्ट में integral और peripheral answer c आओ diagram देखते हैं कितने लोगों को याद है diagram की labeling diagram में a क्या b क्या c क्या d क्या और यह हो गया phospholipid by layer बोलो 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 आ रहा है b b आ गया सबका बिलकुल रफतार में लगो रफतार में answer b आएं आगे चलो भई अब आगे start करते हैं हम लोग देखो an improved model sale membrane की जो structure है न उसका improved model अब बात आती improved क्यों model और भी आये थे model आये था sandwich model डैविसन और डैनियल का बखवास next model आया unit membrane model रोबर्सन का बखवास काम की बात कौन है यह improved model कौन सी singer and nicole son 1972 की fluid mosaic model fluid किसके लिटर म्यूज किया जाता है लिपिड्स के लिए क्योंकि वो होती है fluid nature की mosaic किसके लिए protein के लिए कुछ ऐसा समझो गुलाब जामुन चास्त्नी में है वो चास्त्नी fluid है मतलब वो लिपिड है बीच बीच में गुलाब जामुन रखे हुए हैं मतलब वो protein रखे हुए है क्वाशी fluid कहने का मतलब semi fluid according to this the quasi fluid nature जो लिपिड का है जिसके चलते protein की moment कैसी होती है lateral moment इस बात को समझें जारा सा यह रहा तुम्हारा यह रहा cell membrane की bilayer ठीक है अब यहाँ पर मान के चलो protein external protein तो यह protein का moment ऐसे हो गए इधर और इधर moment हो सकता है ऐसे ऐसे जैसे जूले जूलते हैं न बच्चे ऐसे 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 और यह lipids का moment कैसा होता है flip long उपर वाला नीचे आ जाएगा नीचे वाला उपर आ जाएगा ऐसा मत सोचना कि head फिर कहा अंदर चला जाएगा क्या नहीं अपने ही position पर वो shift कर जाएगा ठीक है तो पूछा यहीं पर गरबड़ आते हो गरबड़ यहीं पर होती है lipids का flip flop flip flop flip flop प्रोटीन का lateral moment है ना तो यह चीज़ याद रखेंगे आगे चलो bilayer में क्या चलता है protein का lateral moment मान के चलो गुलाब जामुन है ना वो जूल रहा है इस तरह से इसी की वज़ा से क्या आई fluidity आई sale membrane की fluidity इसी वज़ा से आई क्या राम से यह क्या कर रहा था move कर रहा था lipids की वज़ा से fluidity आती है आराम से membrane के अंदर में moment चल रहा है इसके कारण ही क्या membrane flexible हो गई sale का growth इसी के कारण होता होगा sale के अंदर में कोई चीज जानी है इसी के चलते होगा sale को बाहर कोई चीज निकालनी है तो fluid nature का है आराम से निकाल सकता है सेल को दो पार्ट में डिवाइड होना होगा इसी के चलते सेल को बीच में कोई जंक्षन बनाना होता होगा क्योंकि इसके चलते सारी चीज़े एजी हो गए ना बस वही तो चीज़ है दा फ्लूट नेशर अब दा मिम्रेन के पाच फाइदे हैं पहला सेल ग्रोथ, दूसरा फॉरमेशन अफ इंटर सेल्लर जंक्षन तीसरा सिक्रीशन, चौथा इंडोसाइटोसेस और पाचमा सेल डिवीजन जब कोई चीज सेल के अंदर जाएगी तो इंडोसाइटोसेस जब कोई चीज सेल बाहर निकालेगा एक जो साइटोसिस जिसको सिग्रिशन कहाते है सेल डिवीजन सेल दो पार्टमें डिवाइड हो रहा है बाके इंटरसेलर जंक्शन आगे देखें तो ये तो फाइदे तो पता चल गए हमें अब पुछा जाए प्लाजमा मेंब्रेन का सेल मेंब्रेन का सबसे इंपॉर्टन काम क्या है तो मॉलिक्ल को ट्रांसपोर्ट करना इधर से उधर उधर से इधर इधर से उधर उधर से इधर ये काम करता है क्योंकि ये क्या है सेलेक्टीवली परमेबल मतलब चुन-चुन कर चीजों को भेजने का काम करेगा ठीक है तो some molecules present on either side of it इधर वाले को उधर बेज़ेगा उधर वाले को इधर बेज़ेगा simple सा काम यहाँ पे होता है अब यहाँ पे तीन चीज़े हैं काम की चीज़े सुनें द्यान से passive transport में तीन चीज़ें आती हैं एक आता है simple diffusion एक आता है osmosis और एक आता है facilitated diffusion और एक active transport तो अलग है बताओ क्या active transport में energy लगती होगी क्या active transport में energy लगती होगी क्या active में तो ATP लगेगा ही लगेगा तो बात बड़ी simple सी है active में energy लगेगी passive energy नहीं लगती है तो बहुत सारे molecules membrane के तरफ move कर जाते हैं बिना energy लगाए बोलते हैं passive transport passive transport के तीन पार्ट है एक होता है osmosis, एक होता है simple diffusion एक होता है facilitated diffusion पूछे पानी कैसे transport हो रहा है कह देना osmosis से अब बात वहाँ पर काम की चीज़ जो पूछी जाती है direct तुमसे वो क्या याद रखोगे पूछा जाए बहुत सारे molecules कैसे move कर जाते हैं बोलना passive transport neutral solids जिन पर कोई charges नहीं है neutral solids कैसे move करेंगे simple diffusion से ठीक है high to low concentration में कोई energy apply नहीं होती पानी का moment कैसे होगा बड़ी important है अब देखो ये जो lipid है ये lipid की जो tail तुम देख रहे हो ये tail polar है या non polar पहले तो ये बताओ lipid की tail तुम्हें क्या लगी lipid की tail non polar लगी lipid की tail जब non polar है तो क्या ये बीच में से polar को जाने देगा क्या like dissolves like अपने वाले को ही भेजेगा न कोई simple सी बात वही लिख रखी है polar molecules cannot pass through the non polar lipid by layer इसलिए वहाँ पे क्या लगाया जाना होता है protein बीच में देखा था सबने protein protein के through ही ये moment देखने को हमें मिलता है देखो जारा सा protein के through ही ये moment हमें देखने को मिलेगा देखो ये बीच में protein है ना protein के through ही moment होगा protein लग जाए तो कह देना facilitated transport ठीक है कुछ ions की अगर बात करें या कुछ molecules ठीक है ये low concentration से high concentration की तरब जाते हैं जिसमें energy बहुत ज़्यादा लग जाती है और जिससे हम active transport बोलते हैं इसका example sodium potassium pump एक बार तो ends में simple सी question पूछी गई थी कि sodium potassium pump किसका example है तो क्या बोलोगे active transport पूछा जाएगा क्या polar molecules lipid non-polar tail के से पास हो सकते हैं नहीं हो सकते तो क्या चाहिए facilitated diffusion movement of water by the process of diffusion answer उश्मोशिस ज़्यादा तर molecules passive या active passive से transport होंगे बहुत कम molecules बहुत कम ions बहुत कम charge particles कैसे जाएंगे active से जाएंगे इतनी बाते तुम्हें याद रखनी है ठीक है question करो तो पता चलेगा question करो पही जल्दी जल्दी से question करो जल्दी जल्दी से क्या लग रहा है तुमें an improved model सबसे improved model कौन है fluid mosaic model जिसमें lipid और protein की बात की जाती है who proposed the fluid mosaic model of plasma membrane in 1972 1972 में जो propose किया गया वो कौन सा किसने किया तो singer और nicoleson क्या था भई according to the modern concept cell membrane का nature कैसा है solid है नाई fluid है नाई quasi fluid है हाँ semi fluid nature का होता है fluid nature or membrane is able to explain fluid nature के क्या फाइदे थे कितने फाइदे थे तो fluid nature के हमने बड़े सारे फाइदे देखे थे total 5 फाइदे पाचों है d plasma membrane कैसा semi permeable या selectively तो चुन चुन कर चीज़े जाएंगी answer selectively permeable answer क्या जाएगा c next cell membrane चुन चुन कर चीज़े जाएगा इसका मतलब क्या हुआ सारे चले जाएंगे allow all materials नाई allows only water नाई allows only certain materials to pass through answer c अब लगो तुम्हारा ये जिम्मा है तुम जल्दी से लगो क्या जा रहा है तुम्हारा क्या जा रहा है तुम्हारा answer neutral solids में move across the membrane by a process of simple diffusion इसमें कोई energy लगती है नहीं along the concentration gradient या against the along the देखो जब तुम cycle चला रहे हो और cycle चलाते हुए cycle चलाते हो तुम पहाडों पे जा रहे हो तो वो क्या लगेगी along the है या against the against तुम जा रहे हो gravity के against जा रहे हो तुम तो वो चीज क्या चलेगी against दी तुमें energy लगेगी और along दी जाते है न तो energy वहाँ पे नहीं लगती the polar molecules बताओ जल्दी से important question है यही तुम भूलते हो तुम the polar molecules can pass through lipids से bilayer से pass हो जाएंगे क्या lipid का bilayer तो वहाँ पे tail जो है वो non-polar है नहीं हो सकता cannot pass through the bilayer of lipid of plasma membrane need carrier protein of the membrane to facilitate शिट कजब B और C दोनों सही ना answer D what is true for fluid mosaic model fluid mosaic model के बारे में क्या true लग रहा है तुम्हें fluid mosaic model के बारे में क्या सही लग रहा है तुम्हें fluid mosaic model के बारे में सारी बाते सही है एक ही तो true होगा ना phospholipid monolayer ना phospholipid bilayer is present over protein layer प्रोटीन इंबेडेन इन फॉस्फोलिपिड बाई लियर एंसर सी जल्दी से तुम लगाओगे यह तुम लगाओगे देखते हैं कितने बच्चों की फ्लिप फ्लॉप पॉम्मिंट वाली चीज क्लियर होई जल्दी से लगाएं लग या लग वह है सिंपल सा चीज है सिंपलसा ने को विच अभी फॉल्具 क्या पूछा ग till छाएं इन करेट पूछा है तुम से पहले तmezkte कर दो तुम प्रोटीन का फिली-फ्लॉप मुमिंट होगा नई प्रोटीन का मूवमेंट कैसा लैटरल मूवमेंट अरे बताओ ना फ्लिफ लप किसका तो बोलेंगे लिपेड्स का एंसर भी लगाओ तुम जल्दी से क्या बोलेंगे इसे क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे इसी चीज को तो बोलते हैं फ्लूडिटी यही तो होती है फ्लूडिटी यही चीज होती है याद रखेंगे फ्लूडिटी होगी एंसर इसी के पाच फायदे हैं फ्लूड नेचर के यह important portion है जल्दी से लगो क्या लगाना चाहिए जल्दी से लगो match the following है neutral solids कोई चार्ज नहीं है उनमे भेज़ दो passive transport से पानी है उस मुसिस से भेज़ो एंसर आ रहा है सबका B B आ रहा है भई 2, 3, 1 2, 3, 1 NCRD कहा रही थी ना as the polar molecules cannot pass through lipid के non-polar bilayer से answer क्या चला जाएगा तुमारा answer चला जाएगा तुमारा B next आ जाओ आगे molecules which are transported across the membrane against the concentration gradient against में अनर्जी लगेगी क्या against में अनर्जी लगी तो क्या हो जाएगा passive active बोलेंग active active कहा गया active transport यहाँ है active transport का diffusion नहीं होता active transport में sodium potassium pump होती है passive transport में तीन चीज़े याद रखना simple diffusion osmosis और facilitated transport तीनों में से किसमें protein facilitated transport में protein का इस्तमाल होगा आगे बढ़ते हैं answer तो C आ गया ना clear है सबका चलो यह लगा तुम यह लगा उस्पल है दो ही चीज़ है ना एक option नहीं है क्या नहीं दो ही चीज़ है osmosis energy लगे की क्या osmosis में energy नहीं लगती है active energy लगती है answer आ रहा है सबका D one to one कैसे लगा without energy without simple सी बात है अब आ जाएं cell wall में चलें वाई cell wall में ठीक है हाँ cell wall में चल रहे है questions अब कर पा रहे हैं जितने भी class में लोग बैठे हुए है सारे लोग questions कर पा रहे हैं कोई जल्दी बाजी तो नहीं हो रही है क्योंकि आराम से इतने speed में तो तुम गरी सकते हो है ना cell wall क्योंकि इस बार exam में 100 questions होंगे और time हमारे पास बस 90 मिनट होगा और दीखना तो 100 ही questions है ना सारे लगाने भले ही 90 हो आ जाएं cell wall में cell wall में आ जाएं जल्दी से cell wall क्या non living है हाँ रिजिड है बड़े ही सकता structure है cell wall क्या plasma membrane की बाहर में मिलती है fungi में मिलती है plants में मिलती है और algae में मिलती है bacteria में भी मिलती है ठीक है cell wall के चार काम यहाँ NCRD बता रखिए पहला काम cell को safe देना दूसरा काम cell को protection देना ताकि mechanical damage से बचाया जा सके काम होता है चौधा कोई भी undesirable macromolecle है कोई भी बड़ा बड़ा molecule वो इंटर नहीं कर पाएगा ठीक है वो इंटर नहीं कर पाएगा ठीक है आगे देखो algae के पास क्या cell wall होती है algae के cell wall चार चीजों की बनी होगी बहुत important algae के cell wall चार चीजों की बनी हुई होती है बहुत important चीज़ है याद रखना cellulose, galactans, manans और minerals कहते हैं इसे ठीक है, cellulose, galactans, manans और mineral mineral की बात की जाएगी तो क्या हो जाएगा calcium, carbonate की बनी हुई होती है यहाँ पे minerals जो होती है next, अगर plants की cellulose, cellulose, chpp की बनी होती है plant की cellulose, chpp की बनी हुई होती है cellulose, hemicellose pectin और protein ठीक है, हाँ next plants की बात करें तो cellulose, hemicellose, pectin, protein और algae की बात करें तो cellulose, galactans, minerals और manans और minerals ठीक है अब यहाँ से कुछ line conceptual है इस line को समझो देखो कोई भी plant sale होता है ठीक है plant sale, जो young होता है उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा उसमें हमें primary wall देखने को मिलती है primary wall की कारण क्या हो पाएगा growth हो पाएगा किसी के भी जिंदगी में सबसे पहली जो wall आती है वो primary wall होती है ठीक है धीरे धीरे जब sale mature होता चला जाएगा तो ये primary wall धीरे धीरे खतम होती जाती है diminished होती जाती है छोटी होती चली जाएगी ठीक है भाई छोटी होती चली जाएगी तो which gradually diminished जो धीरे धीरे क्या हो जाएगा primary sale wall छोटा होता चला जाएगा और अंदर में बाहर में नहीं जैसे एक सेल है ना तो इसके अंदर में प्राइमरी तो पहले था ही और उसके बाद अंदर में ही सेकेंडरी अंदर में ही टर्शेरी सेल वाल वगरा डिपोजिट होने लगेंगे सेकेंडरी में भी S1, S2, S3 ऐसे से करकर अंदर में डिपोजिट हो रहे है अंदर में क्या सेल मेंब्रेन मिलेगा तो ऐसा मैं कह सकता हूँ कि जो डिपोजिट हो रही है सेकेंडरी वगरा वो अंदर की तरफ चीज़े हो रही है ठीक है अब आगे देखो, अब आगे देखो क्या बूला जा रहा है सेल मैक्चोर्स सकेंडरी वॉल जो बनी है वो अंदर की तरफ बनी है बच्चे भूल जाते है किदर बनी है अंदर की तरफ बनी है मेंब्रेन की तरफ बनी है अब देखो एक चीज होती है मिडिल आमला इसका मतलब समझ लेना सिंपल सी बात है ये एक plant cell है बगल में एक plant cell है ठीक है दोनों plant cell बाहर में जुड़े हुए जिस चीज से रहते हैं इसको बोला जाता है middle lamella ठीक है, दोनों के बीच में एक छोटा सा पोर होता है जिसको plasmo desmata कहते है यहाँ पे एक desmotible होती है बनाया यह plasmo desmata है क्या plasmo desmata छोटे से पोर के थूँ दोनों के cytoplasm आपस में मिलते जुलते रहेंगे तो दो plant cells को आपस में किसने जोड़ा बाहर से middle lamella ने जोड़ा जो calcium pectate या magnesium pectate की बनी होती है वही बात है the middle lamella is a layer mainly made up of calcium pectate जो की different neighboring cells को आपस में पास में रखा करती है और सेल वाल और middle lamella दोनों में बीच में traverse चलाया ना क्योंकि बीच में क्या भरी हुई थी middle lamella और middle lamella को भी और सेल वाल को भी किसने bisect कर दिया किसने उसको अंदर से बना दी pathway तो किसने बनाया plasmo desmata ने बात समझ में आई बात समझ में आई simple सी बात यहाँ पर है चलते हैं आगे की तरफ questions करते हैं देखते हैं कितना समझ में आया algal cell wall consist of algal cell wall में क्या होगा तो algal cell wall में सारी चीज़े मिलेंगे देखने को algal cell wall consist of सारी चीज़ें D the cell wall of plant consist of plant में क्या था CHPP plant में क्या था CHPP तो cell loss है में cell loss pectin protein middle lamella middle lamella calcium pectate different cells को आपस में जोड़ना और यह आगे जाकर cell plate बन जाती NCIT के लाईन है cell division में answer all D select the statement that is true दुनिया के जितने भी cell हैं सबके पास cell wall है अगर ऐसा होता तो हमारे पास भी cell wall होती animal cells contain microtubles but plant cells do not have microtubles ठीक है ठीक है ठीक है पूछा न तुमसे answer D जा रहा है answer D जाएगा ठीक है answer क्या जाएगा D गॉल्जी अपरेटरस इस फॉर्ण अल्ली इनिमल से प्लांट सेल्स में अगर बात करें तो प्लांट सेल्स में बिटिटी ओस्वम होते ही answer सबका D जाना चाहिए next इस question को करें ये question important है ये question important है भई जल्दी से करना है इस question को पानी वगरा पीते रहें पानी वगरा पीते रहें हाँ बताओ भई answer क्या जाएगा answer गया जाएगा answer आ रहें सबका B B आ रहें भई हाँ plasmo desmata और middle lamella बात बड़ी simple सी है भई देखो बात simple सी पूछे cytoplasm का exchanging हो रहा है किसकी वज़ा से बोलेंगे plasmo desmata की वज़ा से पूछे दो सेल पडोसी वाले आपस में चिपक गए किसकी वज़ा से plasmo desmata की वज़ा से बात समझ में आ गई simple सी बात है function sale wall के क्या क्या है sale wall के function क्या क्या है बताना है जल्दी से sale wall के function क्या क्या है सारे function है d in most of the plants sale wall is made up of जादतर plants में जो sale wall बनी होती है plant की बात आई ना लगाओ CHPP P for plant तो PP आएगी CHPP answer D next देखो इसको इसमें गरबड मत करना तुम the sale wall of young plants is primary wall होती है which gradually diminishes as the sale matures and the secondary wall is formed under अंदर की तरफ बनेगी तो outer हटाओ अंदर बनेगी towards membrane की तरफ बनेगी answer C important question है answer C अब आ जाते हैं हम लोग किसमें Indomembrane system में किसमें आ चुके हैं Indomembrane system में आ चुके हैं क्या होता है यह Indomembrane system while each of the membranous organ जितने भी membrane होते हैं क्या सबके function अलग-अलग है क्या यह बात मानते हो तुम जितने भी हैं क्या सबके function अलग-अलग देखने को मिलते हैं सबके function अलग-अलग इंडोप्लास्म क्रेटिकूलम अलग-अलग गौल्जी बॉड़ी अलग function लाइसुसूम अलग है वैक्यूल अलग है माइटोकंड्रिय अलग है क्लोरोप्लास्ट अलग है निकलियस अलग है साइटोस्केलटन अलग है माइक्रोबडी अलग है साइटोब अलग है सबके structure अलग हाँ सबके function अलग हाँ तो बात आती है कि इंडोप्लास्मिक रेटिकूलम ने मदद की गौलजी बॉड़ी की गौलजी बॉड़ी ने निकाला लाइसोसोंग आपस में क्या जुड़े हुए है न तो बात आती है इंडो मेंब्रेन सिस्टम में कितने आएंगे सेल औरगेनल तो इंडो मेंब्रेन सिस्टम में ये चार सेल औरगेनल देखने को मिलती है नाम क्या है इजी लव प्यार करना आशान है कितनी बार, एक बार, ठीक है, याद रखेंगे, सब में single membrane ही होता है, तो इसलिए प्यार करना आसान है, कितनी बार, एक बार, कि लोग बोल सकते हैं, दो बार मैंने की है, दोनों बार आसान लगा मुझे, लेकिन आशान एक बार होता है, है न पहली पहली बार जो होती है, पहला ही मुस्किल था तो बात समझ में आगी functions are coordinated ठीक है यह functions are coordinated प्यार करना आशान है चलते हैं आगे चार से लॉर्गनल के नाम तुमने देख लिए आपस में चारों के functions क्या coordinated रहे होंगे हाँ अब देखो ने NCID क्या बोल रही है mitochondria, chloroplast और paroxysome के function आपस में coordinated नहीं है यह लिखने की क्या ज़रूरत थी सिर्फ पूरे सेल में इनी चार के coordinated होते हैं राइबोजूम का है coordinated किसी के साथ नहीं paroxysome का नहीं, asferosome का नहीं, glyoxysome का नहीं, mitochondria नहीं, chloroplast नहीं तो सारे नहीं आएंगे न तो क्यूंकि आपस में Indomembrane system में कितनी आएंगी चीज़े, चार चीज़ें आएंगी, question करें, आओ which is a part of Indomembrane system of eukerotic cells कौन सा पार्ट है, चल्दे से बताओ, खुशी गुपता कह रही है, वई सब पहली पहली बार easy नहीं होता, कई बच्चे कह रहे हैं, जब तक chapter खतम ना हो जाए, तब तक class चलेगी, हाँ बिलकुल which is a part of Indomembrane system, सर मुझे तो रोज होता है, एक है बई बिरुजगार गेमर, ऐसे से नाम आइडी से आते हो तुम बिरुजगार गेमर, Indomembrane system कौन है बई इससा गौलजी बाड़ी, ओ नेक्स्ट एंसर डी जाएगा, आगे चलें, ER, GB, Lysosome, Bacular components of Indomembrane system, because, चारों आपस में क्यों आ रहे हैं, Indomembrane system के हिस्से में, Indomembrane system के हिस्से में क्यों आ रहे हैं, क्योंकि यह structure अलग अलग हैं, function distinct, all functions are coordinated, इसलिए आ रहे हैं, answer C, अब आ जाते हैं, उन चारों के बारे में पढ़ना है, हमें, EG Love के बारे में पढ़ना है, ठीक है, endoplasmic reticulum, ठीक है, endoplasmic reticulum, पहले तो यह देखें ज़रा सा, यह क्या है, nucleus हमें मिला, यह nucleus हमें मिला, nucleus में क्या तुम्हें, बाहर से लग रही है, nucleus के बाहर वाले membrane से, nuclear envelope के outer membrane से, कुछ ऐसे structure है, ऐसे structure हो रही है, और यह network बन रही है, यह reticular structure है, network बन रही है, तब ही तु बूला गया नाम, reticulum, reticulum का मतलब network बन रही है, ठीक है, ये वाला पार्ट तुमको थोड़ा सा अलग दिख रहा होगा, इसमें छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं ना तुमको, ये छोटे छोटे दानों को राइबोजोम कहा जाता है, ये दाने तुमें इसमें नहीं मिल रहे हैं, राइबोजोम क्या बनाएगा, राइबोजोम प्र क्रेटिकुलम कह दें जो चिकना है उससे स्मूथ इंडो प्लाजमी क्रेटिकुलम कह दो चिकने पे राइबोजोम है क्या नहीं चिकने पे राइबोजोम नहीं है तो प्रोटीन नहीं बनाएगा इस पे राइबोजोम है ना रुखडे पे रफ पे है ना तो यह प्रोटीन ब और glycogen का synthesis करेगा लेपिट्स और glycogen के synthesis करेगा दिखते हैं ज़रा electron microscope से eukerotic cells के study की गई तो पता चला अंदर में एक network है जो छोटे छोटे tubal shape के structure फैले हुए है cytoplasm में जिसका नाम endoplasmic reticulum कहा गया endoplasmic reticulum ने cell के अंदर के space को दो पार्ट में डिवाइड किया cell के अंदर की चीज़ों को intra cellular कहते हैं देखो cell के अंदर की चीज़ों को क्या बोलते हैं intra cellular बोला जाता है बात बहुत ही simple है देखो अगर मैं तुमसे बोलू ये जो tubular shape की चीज़ है अगर इसके अंदर में कोई चीज़ की बात की जा रही है तो क्या मैं उसको luminal कह सकता हूँ क्या अंदर वाली चीज़ होगी तो बोलेंगे luminal lumine का मतलब space होता है mitochondria में भी ये term use होगी जो बाहर वाली है वो extra luminal जो अंदर में है वो luminal बाहर वाली extra अंदर वाली luminal तो देखो इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम ने intracellar space को दो distant compartment में डिवाइड किया एक को बोलते है luminal एक को बोलते है extra luminal luminal का मतलब इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम के अंदर की चीज़ ठीक है अब देखो अगर extra luminal की बात करेंगे तो क्या cytoplasm की बात की जा रही है मतलब जो भी बाहर का चीज़ आया तो बाहर तो cytoplasm ही भरा होगा अगर मैं consider करूं कि ये पूरा का पूरा sale है तो ये सब cytoplasm जो है ये सब extra luminal कैटिकुरी में आएगा अब वैसे इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम जिनके पास राइबोजोम है आउटर सर्फिस पे उसको क्या बूला जाएगा RER जिन में नहीं है उनको बूला जाएगा SER अस्बूत इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम अब आगे देखो कुछिन करते कुछी छूट गया क्या वो छी छूट गया सायद एक निचे की लाइन चूट गयी है वो मिना लिक दिया बैसे देखो क्या है बात पूरी लाइन नीचे के सुन लेना क्या है। फिंडोप्लाजमिक रेटिकुलम में राइबोजोम है वो प्रोटीन सिंथेसिस और सिक्रीशन का काम करेगा एक और जो चीज़ है ACR वो ग्लाइकोजेन और लिपिड सिंथेसिस करेगा साथ में ही अस्टेरडल हॉर्मोन जैसे इस्ट्रोजेन, प्रोजेस्ट्रोन, टेस्ट्रोस्ट्रोन का भी संथेसिस करेगा अरे बस एक बात है R.E.R. पुछे प्रोटीन लगाना उसके अलावा जो भी है ACR कर देना अराम से चलो कुशन करो वीच अब दी फॉलिंग सेल और गिनल वेर डिस्कवर्ड आफ्टर इंट्रोड़क्शन ओफ इलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप जल्दी से बताएं भाई जल्दी से बतो जल्दी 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 हाँ भाई एंसर क्या लग रहा है एंसर क्या जाएगा इंडोप्लास्मिक रेटिकुलम अभी जस्ट देखा था हमने इसे देखो न इलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप से तो चीजों का पता चला न तो एंसर क्या जाएगा तुमारा इलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप वाली चीज जाएगे ठीके बात तो ये एंसर चला गया कि एलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से दो चीजों को देख पाते हैं एक इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम को और एक राइबोजोम को याद परना डिटेल में चीज़ हैं यही देख पाते हैं इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम को हम R.E.R. कहेंगे कब प्रोटीन वाली याद रखो तुमसे कुछ भी पूछा जाए प्रोटीन के अलावा प्रोटीन के अलावा तुमसे कुछ भी पूछा जाए तो क्या लगाओगे एंसर कॉलिस्ट्रॉल इस सिंतेसाइज भाई S.E.R. पूछे गलाइको प्रोटीन एंसर R.E.R. पूछे मेटैलो प्रोटीन एंसर R.E.R. पूछे कोई भी प्रोटीन एंसर R.E.R. कॉलिस्ट्रॉल पूछे S.E.R. लिपिट पूछे S.E.R. अस्टेरोडल हर्मोन S.E.R. समझ गया नेक्स्ट राइबोजोम सर फाउंड इन ओल Accept. Bay. Rubozome सब में मिलेगा एक में नहीं Bay. Rubozome सब में मिलेगा एक में नहीं Gyalzy body में नहीं मिलती Bracteria मिला था S70S Mitochondria में भी होगा Cloroplast के अंदर में भी होता है Indoplasmic reticulum में R.E.R. पे मिली हमें ये चीज़ लेकिन हमें क्या Gyalzy body पे मिलेगी नहीं मिलेगी answer D समझ में आ रहा है न the membrane of the ER are continuous within the membrane of देखो न nucleus के membrane थी nucleus के membrane से क्या ऐसे ऐसे structure निकले हुए थे हाँ तो outer membrane से तो निकले है न क्योंकि nucleus में तो दो membrane होती है न तो इसकी outer membrane से RER निकलेगी तो याद रखेंगे nucleus के और nucleus में भी किसके outer membrane से याद रखना ठीक है answer क्या जाएगा simple है हाँ SER RER ने protein बनाया तो ACR क्या बनाएगा RER ने protein बनाया तो ACR ने क्या बनाएगा सिर्फ lipid क्या नहीं lipid, astridal hormone और glycogen metabolism answer C लगाएं किसके बारे में बात बोली जा रही है ये बातें किसके बारे में बोली जा रही है animal cell, plant cell का cytoplasm दो पार्ट में डिवाइड यहाँ पे कर रखा है किसी भी अभी जस्ट बात किया था हमने endoplasmic reticulum के लिए aluminal, extra aluminal आएगा answer A diagram को पहचाने जरा diagram को पहचाने क्या बात बोली जा रही है ये C, ये A, ये E पहले ये पहचानो, फिर उदर चलना ribosome है ना, A हो गया ribosome A ribosome है ये गलत चला गया तुम्हारा ऐसी सबको eliminate करना भई eliminate करो, तो C में तुम्हारा R.E.R. आना चाहिए, यहाँ पे smooth बता रखा है ठीक है C में R.E.R. आना चाहिए E में A.C.R. आना चाहिए E में A.C.R. दोनों में आ रहा है अब चलोगे इस पे B और D की बात करेंगे तो nucleus और nuclear poor तो D में हमें nuclear poor मिल रहा है answer B answer B correct है भई, N.C.R. ड की डियाग्राम थी उसी से कुशन पूछा गया था तुमसे next चलो, R.E.R. इस राफ बिलकुल है राफ, क्योंकि R.E.R. में क्या present है R.E.R. में ribozome present है A आएं गॉल्जी अपेरेटस में scientist का नाम Camilo Golgi कहानी 1898 की पहली बार observe किया near the nucleus चीज मिली जो dense लियस टेंड था, पूरी तरीके से dense structure था, देख रहे हो, सब एक साथी compactly packed है यहाँ पे ठीक है, Golgi बोडी ने Golgi बोडी नाम रखा गया क्योंकि scientist का नाम था Camilo Golgi कि इसमें flat disc saved देखो जाणा सा इनको बोला जाता है sister जो ऐसे structure तुम देख रहे हो ना इनको बोला जाता है sister नी बोला जाता है, थीक है इसमें sister नी तुमएं कितने मिल Rहें एक, दो, तीन, चार, पास sister नी तुमको इसमें मिल रहे हैं, जरूरी है कि हमारे जितने भी सर्स बॉड़ी में हैं सारे में सिस्टर्णी के नंबर 5 हो जरूरी नहीं है जहां पे काम जैसा वहां पे नंबर जादा हो जाता है सिस्टर्णी के नंबर vary करते हैं बात याद रखना सिस्टर्णी का diameter तुम्हारे सामने 0.5 से लेकर एक बाइक्रोमेटर तक मिलेगा यह डाइमेटर बहुत important है सिस्टर्णी के features flat होता है और disc safe होता है ठीक है आपस में दूसरे के तरफ parallel लग रहा है ना कुछ अगर ऐसे देखो इसको मैं अगर ऐसे कर दू तो लग रहा है ना एक के उपर एक किताबे रखी हुई है तो parallel एक दूसरे के उपर में stacking की हुई है varied number देखने को मिलता है गॉल जी complex के जो गॉल जी से स्टर्णी होती है वो concentrically arranged है सबका center क्या रहेगा common रहेगा सबका center अगर common रहेगा तो उसके लिए ही ये term बोला जाता है अब यहाँ पर दो बाते हैं समझना इसको अच्छे से यही चीज नहीं समझ में आती ठीक है इधर वाला जो face है ना इसको मैं बोलूँगा cis face तो इधर वाले को क्या मैं बोलूँगा trans face थोड़ा सा बात को समझना इधर वाले को मैं बोलूँगा forming face यह labeling अपनी NCRT में जरूर कर लेना इधर वाले को मैं बोलूँगा maturing face ठीक है यह इधर cis हो गया इधर हो गया forming यहाँ पर हो गया ठीक है next इसे तुम convex कह सकते हो और इसे तुम concave कह सकते हो पत समझ मैं रही इस सबको क्या क्या कहा गया है अब ही बात पता चलगी क्या क्या यहाँ पर कहा जा रहा है अब सुने चरह सा ध्यान से यहाँ पर है इधर cis, इधर trans, इधर forming इधर maturing, इधर convex, इधर concave अब सुनो यह nucleus के पास में है NCID ने कहा नियर्द निकलियस और हमने देखा निकलियस के पास में rough endoplasmic reticulum और वहीं पर smooth endoplasmic reticulum था मतलब endoplasmic reticulum वहाँ पर था हमने देखा कि वहाँ पर एक RER था हमने देखा वहाँ पर ACR था RER ने कहा मैं protein भेज रहा हूं ACR ने कहा मैं lipids भेज रहा हूं ठीक है ये दोनों की चीज आई दोनों को RER ने कहा ACR ने कहा इसको गौल जी वाड़ी को गौल जी सुनो जरा इसने कहा क्या बात है इसने कहा protein ले लोगे क्या इसने कहा ठीक है protein को देना लेकिन गोले में pack कर कर देना पूरी तरह किसे packaging देना ये बूला कि मेरी भी ले लो जैसे इसके लिए हो तो ये भी इधर से आ गया एक में क्या भरा है protein और दूसरे में क्या भरा है lipids ये इधर से आ रहा है देखो यहाँ पे जाकर attach हो गया तो मैं पूछो तुमसे कि endoplasmic reticulum किसके पास से endoplasmic reticulum से क्या चीज़े भेजी गई तो क्या भूलेंगे वहाँ से protein आया और वहाँ से lipid आया कौन से face ने उसको accept किया sis नहीं है trans नहीं sis ने उस गोले को accept किया endoplasmic reticulum ने गौल जी बॉड़ी को कहा था तुम packaging बहुत अच्छा जानती हो गौल जी तुम packaging कर देना बस मैं lipid और protein भेज दूँगा इसने का ठीक है sis के थूँ अंदर में चीज़े आ जाती है अंदर में packaging का काम चलता है अंदर में packaging होने के बाद trans से अब protein नहीं निकलेगी अब यहाँ पे इसका नाम glycoprotein हो जाएगा अगर lipids आती है तो lipids का नाम अब lipid नहीं रहा अब packaging के बाद इसका नाम glycoprotein हो जाएगा बात समझ में आ गई इसका नाम यह हो जाएगा क्या मैं कह सकता हूँ sis से आई, trans से गई forming से आई, maturing से गई convex face से आई, concave face से गई यहीं पर exam ने तुम्हें confuse करता है यह बाते तुम्हें याद रखनी है अब देखो ना, simple सी चीज़ लगेगी convex बोलो, sis बोलो, forming बोलो इसमें भी वही बात बोली गई है ठीक है अब यहाँ पर concave बोलो, trans बोलो, maturing बोलो मुझे बताओ, यह दोनों face आपस में सब तो अंदर से जुड़े हैं लेकिन अ, structure wise देखोगे तो बिल्कुल क्या चला जाएगा गलत चला जाएगा, simple सी बात है इस face और trans face जो किसी भी आर्गिनल में होते हैं वो entirely different होते हैं पूरी तरीके से क्या होंगे वो अलग अलग होंगे, लेकिन क्या सब अंदर से तो जुड़े हुए थे ना सारे के सारे, देखो ना, इस line के लिए देखो सब क्या हैं, अलग अलग इधर का face, convex इधर का face, concave, लेकिन आपस में सारे क्या हैं, interconnected गॉल जी apparatus का main जो काम होता है वो होता है packaging, अब बताओ packaging करकर इस ते निकाल दिया glycolipid, glycoprotein, कुछ दिर पहले मैंने तुमको cell membrane के बाहर में दिखाया था क्या, glycolipid glycoprotein, वो कहां से बनेंगे, यही सब तो बना कर भेज रहा है अगर बाहर में भेजा जाए अगर अंदर में ही glycoprotein, glycolipid का काम आ जाए, तो intracellular target sale के अंदर ही कर दिया गया वो deliver, अब देखो materials वो packaging की गई किस form में, visicles के form में तो गोले के form में की गई अब बात बड़ी simple सी है ER से निकला, sis के पास आया, Golgi apparatus के sis के पास से किदर गया trans के पास कह दो, या maturing के पास कह दो, ठीक है अब आगे देखना This explains Golgi apparatus क्या तुम्हें endoplasmic reticulum के साथ जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है क्या Golgi apparatus, endoplasmic reticulum दोनों आपस में क्या रहेंगे, जुड़े हुआ रहेंगे, बहुत सारे protein endoplasmic reticulum के उपर में ribozome बनाता है और उसको modify किस फॉर्म में कौन करता है sisterny कौन sisterny, Golgi apparatus का sisterny जब वो trans face से निकलना जाए दो चीज़ें या पर देखने को मिली glycoprotein और glycoplipids कई लोगों को थोड़ी सी fast लग रही होगी Golgi apparatus, मैं एक बार nut cell में सारी बाते बता देता हूँ ठीक है, जितनी भी बाते इसमें है इनके पास दो face मिलते हैं हमें एक मिलता है cis एक क्या मिलता है, cis मिलता है और एक जो चीज़ मिलती है trans मिलती है, endoplasmic reticulum ने cis के पास में भेजा lipid तो trans से निकली glycoplipid trans के पास से निकल गई glycoplipid cis के पास भेजा protein तो trans से निकल गई क्या glycoprotein बीच में कई सारे cis रनी है जो काम क्या कर रही है भाई packaging करने का काम कर रही है बस ये बात है ठीक है भाई, कितने लोगों का speed सही लग रही है जल्दी से बताएं बाई इतने ये speed में चल पाएगा क्योंकि आखरी time चल रहा ना किसी भी chapter का तुमने पूरी साल पढ़ाई किया ना उसके बाद ये चीज़ चल रहा है ना तो आखरी में थोड़ा speed तो रहेगा यार मैं पूरी वैसे explain करने की कोसिस कर रहा हूँ ये line important है चलो question करते हैं आओ question करते हैं बई जल्दी से question करें which of the following cell organs are named after the name of discoverer discoverer after the name of discoverer तो क्या बोलेंगे गॉल्जी बोड़ी क्योंकि नाम क्या पढ़ा क्या मिलो गॉल्जी answer c name the densely stent reticular structure जोकि निकलियस के पास मिलती है वो कौन है तो वो गॉल्जी बोड़ी है जिसमें cisterny है answer b ये बताओ इसमें बूला जा रहा है कि false बताना है कि false कौन सा है varied number of cisterny हाँ गॉल्जी cisterny यार कंसेंट्रिकली आरें निकलियस हाँ गॉल्जी बोड़ी सो पॉलरिटी cis कहो forming कहो concave face near nucleus and convex अब बात यहीं पर देखनी है तुम्हें अब बात यहीं पर देखनी है cis और trans face होते interconnected है दोनों face similar हैं क्या नहीं दोनों face क्या मिलेंगे हमें d similar c गलत और e गलत answer a answer a आ रहा होगा भई इसमें क्या उल्टा लिख रखा है देखो न अभी तो just देखा न हमने देखो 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 अभी just देखा था हमने trans को क्या कहते हैं concave कहते हैं यहाँ पर क्या बूला जा रहा है यहाँ पर क्या बूला जा रहा है cis को बूला जा रहा है concave यहीं पर बच्चे गलती करते हैं यही बात तुम्हें अच्छे से समझनी है कि cis के लिए convex यूज होता है cis, forming और convex यह चीज याद रखना ठीक है तो answer इसमें क्या चला जाएगा C और E तो तुम्हें समझ में आई रहा है चलो अब आगी बताओ root बताना है तुमको correct root कैसे कैसे चीजें वहाँ पर जाएगे कैसे कैसे चीजें वहाँ पर जाएगे हाँ बताओ भी जल्दी से सबसे पहले endoplasmic reticulum और उसमें से क्या निकलेगा cis के पास जाएगा देखो गौर से बिल्कुल जो eliminate हो रहा उसको eliminate करो जल्दी से answer बूल दू बूल दू answer answer ए आ रहा है सबका answer ए आ रहा है बात सिंपल है endoplasmic reticulum से vesicles निगला protein या glycolipid का protein या lipid का किस के पास गया cis के पास फिर किस के पास trans के बाद फिर vesicles के form में वो plasma membrane के बाहर निकल जा सकता है अगर वो बाहर का target है तो which one is the important side for synthesis glycoprotein और glycolipid किस ने बनाया NEET में कुश्यन आया हुआ है glycoprotein और glycosynthesis जल्दी से बताओ answer क्या जाएगा answer जाएगा तुमारा RER9 जल्दी जल्दी से करो golgi body answer हमारा है a cell which is very active in synthesis and secretion of proteins would be expected to have एक cell है जिसमें बहुत ही ज़्यादा protein synthesis करने की capacity है तो उसके पास RER का नंबर जादा होगा ACR का नंबर कम रहा होगा answer C answer C जिनको नहीं समझ मैं छोटी सी बात है वही protein के लिए RER जादा ACR कम रहेगा उसके पास C ये diagram को देखें ज़रा सब और बताएं इस diagram में क्या बातें की जा रही चोटा सा है जल्दी से बताओ हाँ भी सबका answer आ चुका आ चुका सबका answer answer क्या जाएगा A A आ रहा है सबका देखो ना बात तो simple है ये जितने भी हैं सब क्या है sister नी है B में क्या आ रहा है vesicles आ रहा है जो इसके साथ attach हो गया C में क्या है आ पर trans है क्योंकि इधर वाला क्या रहेगा says और इधर वाला क्या रहेगा trans A diagram को पहचानो ये diagram किसका है ये diagram किसका है पहचानो भई सीहरा C clear है वहाँ तक अब देखें थोड़ा सा आगे ठीक है अब देखें थोड़ा सा आगे lysosomes के बारे में lysosomes membrane से घिरा हुआ structure है ठीक है अब बताओ lysosomes को किस ने बनाया वैसे ही वहाँ से lysosome भी निकल जाती जो गॉलजी बॉड़ी से भी हम लोग vesicles निकाल रहे थे न जो गोला निकाल रहे थे हम लोग उससे वो भी क्या था vesicular structure एक था ठीक है these are membrane bond vesicular structure ठीक है भई वो vesicles गॉलजी बॉड़ी से निकलती है पैकेजिंग के बाद यही वाला question पिछले साल पूछा गया थे exam में और यहां पे गॉलजी अपरेटस की जगा इंडो प्लाजमिक रेटिकूलम रख रखा था तो answer तो गलत आ जाएगा तो these are membrane bond है अरे चारो membrane bond है इसमें क्या दिक्कत है चारो membrane bond है formed by the process of packaging in the गॉलजी अपरेटस the isolated lysosomal vesicles the isolated lysosomal vesicles have been formed to be very rich in अब यह जो lysosom होता है ना इसमें दुनिया भर के hydrolytic enzymes भरे होते हैं क्या भरे हैं इसमें hydrolytic enzymes भरे हुए होते हैं बहुत सरे enzymes क्या क्या हैं वो enzymes hydrolytic enzyme पानी की presence में तूटने वाला life ages, proteases, carbohydrates देखो ना life ages, fat को तोड़ने वाला life ages, protein को तोड़ने वाला proteases, carbohydrate को तोड़ने वाला carbohydrates यह कौन से pH पे काम करता है acidic मतलब कितना pH 5 pH पे काम करता है यह यह जो enzymes हैं यह कुछ को digest करेंगे carbohydrate को कौन? proteins को proteases lipids को lipases nucleic acid को nucleases question करें a distinctive feature पूछा गया है lysosome का lysosome का एक खास feature lysosome का एक खास feature तुमसे पूछा गया है lysosome का एक खास feature क्या हो जाएगा? pH इसकी कम होती है answer A pH कम है ना इसकी cytoplasm से pH इसकी कम होती है तभी तो हमने बूला ना 5 pH इसकी होती है और acidic pH पे काम करेगा वो अच्छा जैसे हमारा स्टमक में pepsin होता है 1.8 pH पे काम करता है salivory amylase mouth में 6.8 pH पे काम करता है जितने भी हमारे intestinal juice है वो 7.8 pH पे काम करता है सब अलग अलग है आओ आगे lysosome में कौन सा इंजायम absent है? बोलो ना 40 से 50 तरीके के इंजायम होते हैं लेकिन उनमें polymerages नहीं होती है C Which of the falling is correct for the origin of lysosome? बढ़ी simple से चीज है lysosome कैसे बनी? बताओ जल्दी हाँ जल्दी से बताओ ERGB lysosome ERGB lysosome क्या हो जाएगा answer हमारा? बड़ा simple सा है ER के बाद GB GB के बाद lysosome answer A आ रहा है simple है ना endoplasmic radiculum से क्या बनती है गॉल्दी बड़ी आगे भेजेगी और इसके बद क्या बनेगा lysosome Which of these is not a function of गॉल्दी अपरेटस गॉल्दी अपरेटस का कौन से काम नहीं है गॉल्दी अपरेटस का क्या काम नहीं है site of synthesis of यह तो main काम इसका यही है चीजों को क्या करेगी secret करेगी next है membrane transformation और site of protein synthesis answer सब का आ रहा है D हाँ भई देखो थोड़ा सा क्या problem है समझना ज़रा membrane transformation कई लोगों को लग रही होगी अलग टर्म है यह अलग टर्म नहीं है cell membrane था cell membrane के ऊपर के structure में glycoprotein लगाने का काम गॉल्जी बॉड़ी ने किया glycoprotein लगाने का काम गॉल्जी बॉड़ी ने किया और glycoprotein तो membrane तो transform हुई ना change हुई ना membrane तो यह भी काम किसका है गॉल्जी बॉड़ी का लेकिन site of protein synthesis यह तो काम R.E.R. का है ना यह तो packaging करने का काम ना की packaging और protein बॉलता तो हम लगा देते गॉल्जी बॉड़ी answer D lysosomes are lysosomes are कैसे vesicular structures होंगे यह lysosomes की अगर बात करें तो lysosomes कैसे vesicular structure देखने को मिलेंगे तो lysosomes are membrane bound कैसे मिलेंगे membrane bound formed by the process of packaging in the lysosomes की packaging किस में हुई थी गॉल्जी बॉड़ी में packaging हुई थी answer A जल्दिल दिल लगाए lysosomes are the reservoir of lysosomes में क्या भरा रहेगा 40 से 50 वो क्या भरे होते हैं भर भर कर enzymes हो गए कौन से enzymes होंगे hydrolatic enzymes होंगे answer A cell organelle connected with the intracellular digestion मतलब cell के अंदर में जो बड़े बड़े molecules हैं उनको digest करने का भी काम कौन करेगा lysosome करेगा क्योंकि lysosome में क्या भरा हुआ है भर भर कर enzyme भरे हैं 40 से 50 तरीके के enzyme भरे हैं है ना तो answer क्या जाएगा A lysosome enzymes are active at pH वो pH क्या होती है जिस पे lysosomal enzymes active रहेंगे बताओ lysosomal enzymes active होते हैं pH 5 पे 5 याद रखना यहां तक clear है लग रहा है ना line by line NCRT की cover हो रही है कोई रटने की ज़रूरत ही नहीं है बस एक बार logic समझ मैंने चाहिए सारी questions तुम खुदी कर रहे हो देख सकते हो तुम और इतने सारी questions एक एक paragraph से 10 दिस question मैं देख रहे हैं ना अब आगे देखो वेक्योल बड़ा ही सिंपल सा अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि वेक्योल में सबसे important नाम क्या है वो नाम क्या बोलोगे तुम वो गजब की चीज सेल मेंब्रेन का इसका बाहर में नाम होता है उसका नाम क्या होगा tonoplast क्या बोलते है tonoplast single membrane जो बाहर में होती है उनको क्या बोला जाता है tonoplast बोलते है ये भी membrane bond होते है cytoplasm में present होती है vacuoles vacuoles में क्या होता vacuoles कुछ अलग नहीं है vacuoles कुछ अलग नहीं है vacuoles कुछ अलग नहीं है क्या है फिर vacuoles तुम्हारे घर का store room है vacuoles तुम्हारे घर के स्टोर रूम में क्या वो चीज़े होती है जो तुम्हारे लिए अभी काम की नहीं है जैसे चावल एक्स्ट्रा माउंट में वहाँ पर रखे होते हैं जब भी जड़ पड़ी तो वहाँ से ले लिया जाएगा कुछ भी चीज़े जो एक्स्ट्रा में आ जाते हैं घर में वह स्टोर रूम में रख देते हैं ऐसी जो अभी सेल के लिए उसफुल नहीं है उसको डाल दिये जाता है वैक्योल्स में पानी को vacuoles में सेल डाल देती है sap क्या होता है जो भी कुछ minerals वगर है है extra mount में वो डाल दी जाएंगे इसमें ठीक है जो सेल के लिए useful नहीं है और उस membrane को क्या बोलेंगी जो vacuoles की बाहर की membrane होती है उस membrane को बोलता है tonoplast in plant cells vacuoles कितना occupy कर सकता है up to 90 से ज़्यादा नहीं होगा इस से ज़्यादा नहीं होगा 50% चल सकता है जैसे देखो न सोचो ज़रा सोचो ज़रा सा अगर मान कर चलो एक plant cell जो अभी young है उसमें vacuoles का size 90% होगा 30% होगा 40% होगा धीरे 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 ये size क्या होती है ये size बढ़ती चली जाती है बात समझ में आ गई अब दिस सेल ये बात सबको समझ में आयोगे भागे देखो important line है ये 3 line है plants में vacuoles बड़े बड़े size के देखने को मिलते हैं clear है भई tonoplast अब देखो यहाँ पर क्या होता है जैसे मान कर चलो कि मैंने ये vacuoles बना दिया और ये sale है अब ये मान कर चलो 90% नहीं हुआ है धीरे धीरे बड़ा होगा क्योंकि पानी डालेंगे धीरे धीरे तो बड़ा होता चला जाएगा अब इसकी बाहर की membrane को क्या बोला जाता है tonoplast बोलते है vacuoles के बाहर की membrane को पानी दे दिया गया ions डाल दिये गया सब कुछ अब मान कर चलो cytoplasm ने मागा जब extra दे दिया भई तुम्हें अब मुझे दे दो काम की चीज़ है मेरी अब वो इसको देने का काम करेगा वो ही line लिखी हुई है in plants the tonoplast facilitate the transport of a number of ions and other materials against the concentration gradient बस ये चीज़ याद रखनी है कि जो tonoplast है तो अब ये बात को समझनी है जब चीज़ें अंदर की तरफ जा रही है तो ये active transport से जा रही है कैसे बाहर का concentration कम था अंदर का concentration जादा था तो lower to higher के तरफ जाएंगे तो concentration gradient तो अपलाई तो होगा न इसलिए यहाँ पे क्या लिख रही है against the concentration gradient hence their concentration is significantly higher in the vacuole than in the cytoplasm बात बड़ी simple सी है अंदर का concentration जादा बाहर का concentration कम तो lower to higher अगर चलेंगे तो बात होगी active transport की simple सी बात यहाँ पे याद रखना आगे चलो vacuole के कितने type देख रहे हैं जल्दी से बताओ vacuole के कितने type देख रहे हैं हम vacuole के तीन type देखने को हमें वैसे मिलते हैं यहाँ पे दो बात बताई गई है यह दो याद रखेंगे हम amoeba में क्या देखने को मिलेगा हमें contractile vacuole क्या मिलेगा contractile vacuole मिलेगा किस काम के लिए होता है ये ओस्मो रेगुलेशन के लिए और एक्सक्रेशन के लिए जब मानकर चलो कि किड्नी हमारा है हमारे पास किड्नी है हमारा किड्नी क्या ओस्मो रेगुलेशन का काम करता है ओस्मो रेगुलेशन कहने का मतलब क्या हमारे body में blood है blood में पानी है blood में salt है minerals है इसकी जो balancing होती है पानी और minerals की वो हमारे में तो kidney करता है लेकिन amoeba में कौन करेगा उनके अंदर में जो cytoplasm में उनके concentration को maintain contractile vacuole करेगा ठीक है उसमर relation और excreation में बहुत सारे cells में जैसे protista की अगर बात करें protista में ही आता है amoeba भी यहाँ पर तुम amoeba भी लिख सकते हो food vacuoles जो रहेंगे वो food vacuoles का का काम क्या होगा चीजों को engulf करना चीजों को अंदर में निगलना vacuoles के बारे में काम की बात बिल्कु सुने दू मिनट के अंदर में नहीं हैं बाहर की मेंब्रेन को tonoplast कहते हैं vacuoles कितने परसेंट पार्ट को कुपाई कर सकता है 90% पार्ट को कुपाई कर सकता है बताओ यह चीजे जा रही है cytoplasm से vacuoles की तरफ तो concentration gradient low to high जा रहा है तो passive या active या चीज देखने को मिलेगी और दो vacuoles मिलेंगे contractile और food vacuoles contractile का काम उसमों regulation और excreation में और food vacuoles का काम engulfing में होता है question करें question करें भई special class से start होगी 4 बज कर 15 मिनट से थोड़ा अज लेट हो गया भई ठीक है थोड़ा लेट होगी 4.15 से start होगी मैं उसको recidule कर देता हूँ 4.15 पर question करो तुम क्योंकि आज इस chapter को complete करना है मैं काली काली जुल्फो के ना डाला जिन्दा रहने दा है चार बज कर साड़े चार कर लेते हैं आराम से साड़े चार कर लेते हैं तुम्हें ब्रेक वे मिल जाएगा काली काली जुल्फो के ना डाला जब का एंसर आ रहा है सबका एंसर आ रहा है भई बूलो एंसर आ रहा है डी not allowed to create a special class within 3 hours भई create कहां कर रहा है और यहां पर यहां पर 90% की बात करेंगे सिंपल सी बात है यहीं पर तुम है लफड़ा हुआ होगा बी और सी में तो याद रखना अगेंस्ट और हाईयर यहां पर एक्सक्रेशन के लिए contract tile और यहां पर क्या जाएगा food vacuum यहां पर जाएगा ठीक है आओ देखो जा रहा है इसको तुम एक स्काने के तुम करो जल्दी पहले हाँ यह बाते किसके बारे में लिखी गई है जल्दी से बताओ यह बाते किसके बारे में लिखी गई है तो बात बड़ी simple सी है यह बाते वैक्क्यूल के बारे में लिखी गई है एंसर बी नेक्स्ट करो जल्दी से simple है हाँ तो एंसर क्या जाएगा? which one is correct? एंसर आ रहा है सबका C C आ रहा है सबका? दोनों सही है ना? contract alevacule और food vacule दोनों के बारे में बाते सही हैं यहाँ पर दोनों के बारे में बाते हैं सही हैं आ जाओ next mitochondria नेक्स्ट आ जाओ mitochondria यह sale के है ना? बहुत बड़ा chapter है यार sale बड़ा chapter है जैसे कल होगा sale division वो छोड़ा chapter है तो वो जल्दी हो जाएगा इसते time रखा है डेली का 3.15 ठीक है? तो आज जो है न 3.15 वाली जो class है ना? वो schedule हो नहीं रही है तो तुम्हारी जो test होगी ना? sale वाली वो होगी 7.15 में ठीक है? 7.15 में वो test तुम्हारी होगी ठीक है? 7.15 में अभी तो ये चलेगा अभी अभी आज ये खतम होगा तब ही जाना है तुम्हें solar number लेकर जाना है क्योंकि last पे तुम लिखोगे comment में कि solar number completed है ना? ये आज solar number का target तुम आये थे पूरा करने ये लेकर जाओगे तुम आज class थोगी लेट से start हुई थी 15 मिनट कल से time पे चलेगा साड़े बारा में next mitochondria ध्यान से बिलकु सुने है ना? patience रगो बस patience रखना है बस तुम्हें ठीक है? चलो start करें start करें बाई चलो बाई mitochondria mitochondria के अगर बात करें साथ बंदर में डिरेक्ट है ठीक है? तो चिंता मत करो कोई दिक्कत होगी नहीं बीच में दूँगा पास्टनेट का break एक बार mitochondria हो जाओ और chloroplast हो जाए पास्टनेट का break तुम्हें दूँगा ठीक है? आओ mitochondria में क्योंकि chloroplast तक ही बड़ी सी चीज है बागी सब सिंपल सी चीज है mitochondria की बात करें क्या mitochondria का singular mitochondrion होगा? singular का मतलब जब एक है तो बोलेंगे mitochondrion ठीक है? जब बहुत सारे हैं तो mitochondria जब तक के stain नहीं करोगे जब तक mitochondria में color नहीं डालोगे तब तक microscope के अंदर ही visible नहीं होगा क्योंकि बहुत बड़ी साइज इनकी होती नहीं है plastids को staining नहीं करना होता है क्योंकि वो बड़े साइज के होते हैं आराम से microscope के अंदर visible हो जाते हैं बात समझ में आई? अब देखो mitochondria की अगर बात की जाए तो mitochondria को जब तक stain नहीं किया जाएगा तब तक visible नहीं है microscope के अंदर mitochondria के नंबर क्या हमारी body के सारे cells में एक जैसे होते हैं क्या? नहीं वैसी जो ज़्यादा तर active मिलेगी उसमें mitochondria का नंबर ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेगा ठीक है? कैसी active? physiologically active जैसे हम जब दौड रहे हैं तो जो हमारे muscle cells हैं इन में mitochondria का नंबर बहुत ज़्यादा होगा In terms of shape और size की बात करें तो mitochondria के size में variability भी देखने को मिलती है कैसे shape का होता है? Sausage shape का Sausage shape का देखने को generally मिलता है या cylindrical shape का देखने को मिलता है diameter याद रखनी है 0.2 से लेकर 1 micrometer तक और average याद रखना है 0.5 micrometer तक ठीक है? length की अगर बात की जाए तो 1 से लेकर 4.1 micrometer तक इसकी length होती है length और diameter दोनों important है mitochondria में कितने membrane है? double देखो ना एक बाहर वाली membrane है और एक अंदर वाली membrane है अंदर में जो liquid है इसे matrix कहते है दो membrane के बीच में जो space होगी उसे inter membrane space कहते है और बाकी जो इस तरह से inner membrane की जो in folding मिलेगी ये वाली चीज इससे क्या बोला जाता है? सारे लोग comment में लिखेंगे सारे लोग comment में लिखेंगे Christie क्या बोलेंगे? Christie mitochondria का कैसा diagram है? longitudinal section का diagram है ठीक है? अब इस बात को समझना outer membrane मिला ठीक है inner membrane मिला बीच में space को हमने कहा inter membrane space या peri mitochondrial space भी कहते है दो aqueous compartment मिले एक अंदर का compartment मिला outer के अंदर का और एक inner के अंदर में compartment मिला है एक inner compartment और एक outer compartment inner compartment की बात करें तो कि inner compartment के अंदर में liquid भरी होती है उस liquid को क्या बूला जाता है? matrix कहते हैं उस liquid को अंदर में जितने भी matrix present होगी वो बहुत ही गाढ़ा material होगा है ना? और वो homogenous होगा सब एक जैसे ही mixture में विलेंगे वो outer membrane की बात करें तो outer membrane एक बाहर की continuous boundary है ये line समझना ज़रा NCRT की अगर मैंने कहा कि mitochondria के बाहर की जो outer membrane है वो continuous है अंदर वाले को continuous क्यों नहीं कह रहे है? इसलिए नहीं कह रहे है क्योंकि बाहर वाला तो ऐसा है अंदर वाला जो है ना? वो ऐसा है अंदर की तरफ हो गए इस तरह से अंदर की तरफ देखने को मिले गए इस तरह से ऐसा है तो बाहर वाला तो continuous है अंदर वाला continuous नहीं है दि आउटर मेंब्रेन फॉर्म्स दि कॉंटिनूस लिमिटिंग बांडरी अब दि ओर्गेनल दो इनर मेंब्रेन फॉर्मस नंबर ओफ इन फॉल्डिंग्स कॉल्ड क्रिस्टी सिंगुलर क्रिस्टा टुवार्ड दी मैट्रिक्स के तरफ ये चीज़ होती है दो क्रिस्टी का काम क्या है सर्फेश एरिया को बढ़ाना और सर्फेश एरिया कहीं भी बढ़ाई जाती है तो वो इनजाइम्स के लिए ही बढ़ाई जाती है बात इंपॉर्टन है ध्यान रखना दो मेंब्रेन है दोनों के पास अपने अलग-अलग इनजाइम है खास इनजाइम है जो Mitochondria का जो फंक्शन होता है वो काम करते है Mitochondria का काम क्या है Aerobic respiration क्या काम है Aerobic respiration oxygen के presence में काम करता है ठीक है क्या ये ATP बनाने का काम करेगा हमारी cellular energy currency of the sale कौन होती है ATP मतलब ही क्या ये power house of the sale बचपन से पढ़ते आ रहे हैं mitochondria को power house of the sale कहते हैं, यहाँ पे ATP बनाया जाता है matrix की बात अगर होगी, तो matrix में हमें क्या देखने को मिलेगा, यह important चीज है, बताओ क्या हमें DNA molecule कितनी मिलेगी, एक मिलेगी कई बच्चे समझ लेते हैं, single stranded है गलाथ, double stranded ही मिलेगी, लेकिन कितनी DNA मिलेगी, एक mitochondria में एक, कैसी मिलेगी circular, double stranded पूरी property बोल रहा हूँ, single circular और double stranded structure देखने को मिलेगा, इस तरह के structure मिलती है कुछ RNA के molecules मिल सकते हैं, ribosome मिलेगा, ribosome कैसा रहेगा 70, तुम बोलोगी सर यह कैसी बात हो गई, prokaryot में 70 था, mitochondria आपने कहा eukaryot में 80S होना चाहिए eukaryot में 70S भी ribosome होता है और 80S भी ribosome होता है अपने NCRT के उपर में लिखे हैं जब भी cytoplasmic ribosome मिलेगा cytoplasmic ribosome हमेशा 80S मिलेगा जब कभी भी organolar ribosome की बात करेंगे तो organolar ribosome हमेशा 70S मिलेगा ये बात तुम्हें याद रखनी है बिल्कुल याद रहेगा ये बात जल्दी से बताओ ये बात याद रहेगा तुम्हे तो ये simple सी बात तुम्हें याद रखनी है ठीक है भाई ये बात तुम्हें simple सी याद रखनी है इसके बारे में डीके राइबुजोम मिलेगा वो सारे कॉंपनेंट सारे होते हैं जो प्रोटीन की संथेसिस के लिए ज़रूरत में होती हैं और माईटोकन्डरिया कैसे डिवाइड करेगा Binarychen से डिवाइड करेगा कैसे डिवाइड करेगा Binary Fegeon से डिवाइड करेगा तो यह बात याद रखना है आप है सिंपल से किस से डिवाइड करेगी binary fusion से और कुशन्स करते है binary fusion से डिवाइड करेगा ठीक है बई टेस्ट चलेगा 7 बजकर 15 मिनट से आज का जो टेस्ट है वो 3 बजकर 15 वाला नहीं होगा 7 बजकर 15 वाला सेल का टेस्ट करेंगे हम लोग उसमें जल्दी से करो the dna is located in the dna कहा होगा matrix में mitochondria के answer b आ रहा है सब का answer b ठीक है देखो मैं क्या कह रहा हूँ कई बच्चे नहीं समझ पाते हैं बई जल्दी मैं कह रहा हूँ आज की टेस्ट 7 बजकर 15 मिनट होगी अभी मैंने special class खोल कर देखी कई बच्चे वाहाँ पर वेट कर रहे हैं मैं खेर हूँ 7 पंदरा में class होगी पहले ये तो attend कर लो पहले 16 नंबर हासिल तो करो पहले कई बच्चे निकल चले कि भई नहीं हमें नीट बगरा नहीं करने ये सब नहीं होगा हम से इतनी लंबी देर तक हम नहीं बैठ सकते सब दो भई वो तुम्हारी 20 है मैं तो पढ़ाऊंगा पूरा चैप्टर ठीक है क्योंकि 16 नंबर इससे आना है तुम्हारे और लाइन बाइन इसलिए पढ़ा रहा हूँ जल्दी से बताओ डबल मिम्म्रेन कौन है माइटो कॉंड्रिया इनकरेक्टर स्टेट्मेंट कौन है इनकरेक्टर स्टेट्मेंट कौन है अच्छा माइटो कॉंड्रिया का स्टेनिंग किससे करते हैं जैनस ग्रेंस जब तक स्टेनिंग नहीं करोगे तब तक माइक्रोस्कोप के अंदर विजिबिलिटी नहीं मिलेगी फिजिलाजिकल अक्टिविटी ओप सेल डिटर्माइन नमबर ओप मैटोकॉंडिया पर सेल सही है मैटोकॉंडिया पावर होस अब दे सेल has DNA, RNA, ribosome and in time so it can survive outside the seale मैटोकॉंडिया डिवाइट बैफीजन सेल की बाहर में survival पॉसिबल नहीं है statement गलत है answer C answer C जाएगा ठीक है ना answer क्या जाएगा C ठीक है भई answer क्या जाएगा C next question करे next question करे भई answer जल्दी सकरो correct statement बताना है correct statement बताना है correct statement बताना है description एडिट कर देता हूँ इच्छा ही बात में हो जाएगे चलो भई answer आगे है सबका हाँ क्या बूल रहा है correct statement चूज करने के लिए ना Linear नहीं circular मिलती है correct पूछ रहा है न तुमसे सारी youkaryotic cells में मिलती है नहीं plant cells में मिलता है animal में कहा मिलता है chloroplast correct पूछा जा रहा है न यार कुछा statement दो बारह tak repeat हो गया है क्या सायद answer वेसे क्या दे रहा है answer दे रहा है B answer दे रहा है B एक स्टेटमेंट तो वैसे गलत है यहाँ पर कोई दूसरा स्टेटमेंट आना चाहिए था यह टाइपिंग एरर हुआ है कुछ यह एक ही सही इसमें मान कर चलें ठीक है एंसर क्या जाएगा तुम्हारो दूसरा कोई स्टेटमेंट अलग होगा वो आना चाहिए था कि माइटो कंडियांट क्लोरोप्लास था डबल मेंब्रेन बॉर्ण से लॉर्णम तो वह स्टेटमेंट सही हो जाता फस्ट और स्टेटमेंट सही था ऐसे यूकरेडिक से सोच कर देखो अब एनिमल्स हम लोग हैं क्लोरोप्लास का मिलती है वही बात है नेक्स्ट करो यह प्रोपर्टी किसमें देखने को मिलेगी यह प्रोपर्टी किसमें देखने को मिलेगी तो बात भई सिंपल है किसमें मिलेगी यह चीज़ माइटो कंडिया सी नेक्स्ट यह करो ये सारे के सारे features जो हैं वो तुम्हें किसमें मिलेंगे कर पा रहे हो तुम किसमें मिटोकंड्रिया में answer D चलो next next करना है जल्दी से यार हाँ वही किस पर depend करेगी फिजुलाजकल अक्टिविटी पर डिपेंड करेगी हाँ next answer क्या जाएगा C हरिकनाइज़ दिफिगर इस डाइगराम को पहचाने कहां पे क्या है इस डाइगराम को पहचाने कहां पे क्या है simple से diagram है सबको आना चाहिए आगया एंसर सबका एंसर आ गया चलो अब लगाई दिया कई बच्चों का डाउट आ रहा है यह लगा दिया फाइनल साथ पंद्रह में यह टेस्ट होनी है ठीक है चलो गई कि उसमें सेल का टेस्ट होना एंसर आ रहा है सबका सी सी आ रहा है सबका एंसर हाँ वहीं सी आ रहा है सबका एंसर हाँ नेक्स्ट आजा वहीं आप टॉपिक फोकस करो पुरी तरह के से प्लास्टिड पर ठीक है टॉपिक पर फोकस करो प्लास्टिड पर सारा मेने लगा दिया है आप खत्म करें इसको प्लास्टिड को अच्छे से फिर ब्रेक मिलेगा पाच मिटर का प्लास्टिड सारे के सारे प्लांट सेल स्थ में क्या प्लास्टिड मिलेगी हा शारे के सारे इजी में माइक्रोस्कोप के अंदर दिख जाते हैं क्योंकि ये size इनकी क्या होती है, बड़ी होती है, इनमें कुछ specific pigment होता है, जो इनको color देने का काम करती है, plants में, type of pigments के basis पे plastic को कितनों part में divide किया जाता है, ठीक है, तीन part में divide किया जाता है, कौन कौन से part है, chloroplast, chromoplast, और leucoplast में divide किया जाता है, बात simple है, अब आगे देख chloroplast की बात करें, तो chloroplast में क्या क्या चीज़ें होंगी, chloroplast में कुछ pigments होते हैं, वो pigments क्या हैं, वो pigments क्या हैं, तो chloroplast में हमें chlorophyll मिलेगा, और साथ में कौन से pigments हैं, keratin white pigments होते हैं, इनका काम क्या है, ये pigments light energy को trap करते हैं, और chemical energy में convert करते हैं, जो sun से light energy आती, उसको chemical energy में convert करने का काम करते हैं ठीक है भई तो keratinoid और यहाँ पे photosynthesis में यह काम हो जाती है अब बात करें क्रोमोप्लास्ट में पहले तो हमने किसमें बात की कि जो chloroplast है उसमें chlorophyll है और keratinoid pigment होती है यह जो chromoplast देख रहे हो तुम इसमें fat soluble keratinoid pigments मौज़ जो दोती है जैसे की कौन? keratin होगा, जैसे की jainthophyll होगा और भी pigments इसमें present होते हैं काम की बात fat soluble होते हैं काम की बात कौन से होंगे? fat soluble देखने को मिलती है यहाँ पे चीज़ ठीक है this gives the part of the plant a color कैसा मिलेगा yellow, orange और red color देखने को मिलेगा अब बात बड़ी से simple सी है chloroplast कैसा color मिली देगा? green color देता है और keratin whites वगरा कैसा color देगा? तो yellow भी दे सकता है, orange भी दे सकता है, red भी दे सकता है जैसे टमाटर का रंग लाल क्यों? lycopene pigment की वज़़ से टमाटर स्टार्टिंग में green होता है देखा है तुमने टमाटर को टमाटर स्टार्टिंग में green होता है फिर yellow हो जाता है फिर last में orange rate जैसा हो जाता है lycoplast की अगर बात करें तो ये colorless plastic होते हैं अलग-अलग shape के देखने को मिलते हैं अलग-अलग size के देखने को मिलते हैं और nutrients को store करने का काम करते हैं ये जैसे Leucoplast के तीन टाइप हैं उनमें से जो Amyloplast होगा वो Amyloplast क्या store करेगा Amyloplast कार्बोहइडरिक store करेगा Elioplast क्या store करेगा Oil को store करेगा और एक और Alleroplast होगा वो किसको store करेगा protein को Alleroplast किस चीज़ को store करेगा protein को store carbohydrate जैसे आलू खाया तुमने तुम बताओ आलू बें starch है आलू में starch देखने को मिलेगा ठीक है Next तुमने मान के चलो कि कोई ऐसा चीज़ खाया जिसमें तेल है जैसे ground nut तेल की quantity काफी जाता है तुमने सोयबिन खाया तो उसमें Alleroplast है दो protein का store is कर रही है एक बार सारे लोग बोलेंगे Amyloplast starch के लिए या carbohydrate के लिए Elioplast oil के लिए Alleroplast protein के लिए ठीक है Next आगे देखो ये chloroplast का 6-0 view लिया चा रहा है बताओ double membrane है बिलकुल आप थोड़ा सा फर्क समझना granum, thalakoid और stroma, lamely का ये ऐसे ऐसे कई सारे thalakoid है thalakoid अंदर से खोखला होता है ये thalakoid 1, 2, 3, 4, 5 5 thalakoid इसमें जब thalakoid का एक group बनता है उसे हम granum कहते हैं ये एक granum ये दूसरा granum दो granum को आपस में जोडने वाला चीज stroma, lamely कहते हैं ठीक है यही simple सी बात है अंदर में जो liquid भरी है उसे stroma कहते है या stromal matrix भी कहते है जो mitochondria में matrix थी यहाँ stroma है simple सी बात ये paragraph में कुछ चीज़ें याद रखने वाली है क्या याद रखना है वो सुनो ठीक है अब सुनो जरा सा क्या है बात chloroplast की अगर बात करें तो ज़्यादा तर chloroplast में जो की green plants हमें देखने को मिलते हैं majority of the chloroplast of the green plants कौन से sail में देखने को मिलते हैं अब देखो क्या होगा तुमने एक पत्ता तोड़ा पत्ते को तुमने खोला ठीक है तुमने क्या तोड़ा तुमने पत्ता तोड़ा और पत्तों में क्या मिला तुम्हें पत्तों में तुम्हें मेजोफिल सेल देखने को मिली जैसे ही तुमने पत्ता खोला उसके अंदर में तुम्हें मेजोफिल सेल मिला मेजोफिल सेल को तुमने जैसे ही खोला तो मेजोफिल सेल में बताओ तुम्हें क्या मिलेगा मेजोफिल सेल में तुम्हें अंदर में क्लोरोप्लास्ट यही अस्ट्रक्चर मिलेगी अब जब chloroplast में तुम thailakoid को देखोगे ना तो thailakoid के ऊपर भी और thailakoid के अंदर भी तुम्हें pigments देखने को मिलेंगे अब लाइन समझ में आई majority of the chloroplast of the green plants में जो phil sale पत्तों के में दिखते हैं और ये जो chloroplast होते हैं इनकी shape बड़ी vary करती है ठीक है क्या क्या shape है वई lens shaped, oval shape, spherical shape, diskoidal shape और ribbon जैसा भी shape होता है chloroplast का जो length है वो है 5-10 micrometer जो width है वो है 2-4 micrometer chloroplast के जो number है वो vary करते हैं clamidomonas की बात करें तो clamidomonas में इनका number एक sale में एक ही होता है लेकिन अगर हम बात करें वह clamidomonas एक green algae है उसमें एक chloroplast एक sale में एक ही chloroplast मिलता है लेकिन अगर मैं बात करूँ अगर मैं बात करूँ यहां पर अभी यहां पर बात को समझना है यहां पर क्या गलती होती है सबसे देखो अगर तुमसे पूछा जाए कि कोई भी पत्तों के मिजोफिल सेल में कितने क्लोरोप्लास जेनरली मिलते हैं तो बोलेंगे 20 से 40 पुछे ग्रीन यल्गी क्लोरोप्लास में कितने मिलते हैं तो एक यही पर बच्चे गलतीयां करते हैं ठीक है तो यह गलती नहीं करनी है Mitochondria की ही तरद chloroplast में भी दो membrane होते हैं जो दो membrane है उन में से जो inner chloroplast का membrane होता है उसकी permeability जादा नहीं होती है जैसे एक बाहर का membrane है और एक अंदर का membrane है तो बाहर वाले में poor होता है जिसके थूरू चीज़ें अंदर की तरफ अराम से जाती चली जाती है लेकिन अंदर वाला less permeable तुमसे एक्जाम में पूछा जाता है कि दो membrane है outer membrane और inner membrane outer membrane permeable जादा होगा chloroplast का ये inner membrane याद रखना outer membrane permeable होती है inner बहुत ही less permeable है Like mitochondria, the chloroplast are the double membrane bound of the two, the inner chloroplast membrane is relatively less permeable the space limited by the inner membrane अब जो अंदर में होगी चीज, space जो liquid भरी होगी उसको क्या बूला जाएगा उसको stroma कहते है ठीक है a number of organized flattened membranous sack जो flat चीज जो मुझे मिली एक, दो, तीन इसब सब क्या है thylakoyds जो कहां है present stroma में thylakoyds कैसे arrange थे stack की तरह जैसे एक सिक्के के उपर हमने एक सिक्का रखा एक coin के उपर दूसरा coin फिर तीसरा coin वैसे ही इसकी भी arrangement यहां पे होती है और इससे क्या बूलेंगे हम grana जब कई सारे thylakoyds एक जगा पे arrange हो गए तो इसको क्या बूला जाएगा grana ठीक है और इसको एक और क्या नाम बूलेंगे intergranal thylakoyd क्यों नाम बूल रहे हैं intergranal क्योंकि grana के ही अंदर में सारे thylakoyd एक दूसरे से जड़े हुए हैं तो नाम हमने कहा intergranal thylakoyd अब यह जितने भी grana हैं यह सारे किस से जड़े रहते हैं astroma lamely से जैसे यह thylakoyd और यह thylakoyd दोनों आपस में किस चीज से जड़े हैं यह जड़े हुए होते हैं किस से astroma lamely से जड़े हुए होते हैं अब यह जो थylakoyd है अंदर में जो space होता है थylakoyd के अंदर मोता है ना मैंने space होती है इसको lumen कहा जाता है अब क्लोरोप्लास्ट का जो astroma है जैसे उसमें बैट्रिक्स था mitochondria में तो क्लोरोप्लास्ट का astroma में enzyme होगा यह enzyme बस कार्बोहडरिट और प्रोटीन बनाने के लिए होगा lipids बनाने के लिए नहीं होती यह चीज important line है इट आल्सो कंटेंस छोटे छोटे double stranded circular DNA molecule अब तुम्हें बात समझ में आ गई होगी कि यहां पर बात की जा रही है छोटा छोटा है double stranded है mitochondria में भी double stranded मिला था कि mitochondria में एक ही था DNA और वो भी circular था यह भी circular है ribosome यहां मिलेगा तो खुदी बता दो यहां की ribosome बात करें तो 70S क्योंकि चाहे किसी भी organolar ribosome होते ही हमेशा 70S है और cytoplasmic ribosome 80S होते है chlorophyll pigments कहां present है thailaquets के अंदर present है और ribosome को chloroplast का होता है वो छोटा होता है 70S लिग दियाना है NCRT ने cytoplasmic ribosome कितना होगा ठीक है तो यह चीज important है 80S और question करते है इसके बाद 5 minute का break मिलेगा फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे 4 बज कर 50 minute से स्टार्ट करेंगे अभी हम लोग को question क्योंकि करना है ठीक है 4.45 में तुम्हें चुट्टी दूँगा 5 minute के लिए break अज थोड़ा से ज़्यादा लंबा हो गया कोई बात नहीं Based upon the type of pigment Plastids are of how many types तो हमने कहा तीन types के होते हैं Answer A Cloroplast में क्या क्या चीज़े मिलेंगी Cloroplast में क्या क्या चीज़े मिलेंगी Only वाला तो सीधे गलत कर देना सबसे Based देखो तो में क्या मिल रहा है तो Cloroplast में हमें क्या मिलेगा तो NCRT क्या कहरी है Cloroplast में NCRT क्या कहरी है Cloroplast में ये दोनों चीज़े मिलती है Anthocyanine हमें कैसा मिलेगा Anthocyanine water soluble है कैसा है वाई ये water soluble है याद रखना है इस चीज़ को चलो next Carotenoids Carotenoids बोलो भई Carotenoids की बारे में बताओ Carotenoids की बारे में बताओ जल्दी से बताओ Carotenoids की बारे में बहुत अच्छा Carotenoids की बारे में कैडियारा है सबका क्यूंकि Carotenoids में fat soluble pigment है साथ में Carotene, Genetophyll वगरा सब हैं present बोथ Cloroplast दोनों में ये चीज़े present होती ही Carotenoids अगर तुमसे पूछे ने एक्जाम में Anthosyanine को छोड़ कर सारे fat soluble है ये सिर्फ होती है water soluble बस याद रहना बाकी सारे क्या है fat soluble रहेंगे next the above type of plastics are included under the above type of plastics are included under but oligoplast A in chloroplast chlorophyll is present in in chloroplast chlorophyll is present in जल्दी से बताओ chloroplast chlorophyll A thylakoid majority of the chloroplast of the green plants are found in green plants की कहां मिलेगी leaves के mesophyll sale में answer A the number of chloroplast in each mesophyll mesophyll sale में कितना मिलेगा clemedonass में तो एक मिला था जोकि green algae थी leaves के में जो seal में 20 से 40 मिल सकते हैं न answer C extra chromosomal DNA occurs in extra chromosomal DNA occurs in ये बात थोड़ा सा language अलग है extra chromosomal मतलब nickelis में तो मिली रही है DNA और उसके अलावा कहां मिलेगा mitochondria में मिलेगा mitochondria ये chloroplast दोनों हो सकता था लेकिन यहाँ पे तो सिर्फ mitochondria ही जाएगा answer A अब mass the following है करो अभी तक जो भी पढ़ाया तुमने अभी तक जो भी पढ़ाया तुमने mass the following है जल्दी से करो endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum है तो बताओ क्या बनाएगा बोलो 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 छोटे छोटे लगा दो जल्दी से आ रहा है answer इससे C का 1 D का 2 C का 1 D का 2 आ गया तुमारा C का 1 D का 2 देख लो आ गया तुमारा B जा रहा होगा answer तुमारा B जा रहा है ना answer हाँ भई B जा रहा है सबका answer B जा रहा होगा answer सबका हाँ next B जा रहा है आओ इसमें based on the type of pigments plastic can be classified into पहले पूचा तक कितने टाइप में तो तुमने कहा तक तीन टाइप में अब कौन कौन से टाइप में करेंगे plastics को divide plastics को divide कौन कौन से पार्ट में किया जाएगा बोलो answer आ रहा है C कई बच्चे लगा देते हैं इसमें answer A ये leucoplast का है छोटू ये leucoplast का है ध्यान रखना ये recognize the figure diagram पहचाने diagram पहचाने diagram क्या लग रहा है A stromal family है क्या ना D stromal family है ना B stromal family है A thalakoid हाँ C granum थोड़ा सा structure जो है न diagram में उतना पता नहीं चल रहा है NCID की recording अगर चलोगे तो इस पूरे stack को granum कहते है C में thalakoid D जाना चाहिए answer D यहाँ पे एक thalakoid को दिखा रखा है इसको अच्छे से देखना यहाँ पे thalakoid को दिखा रखा है और बाकी पूरे को यहाँ पे दिखा रखा है granum लगाओ एक ही में पूझ रखा सारे यह important है diameter एक ही में सब का पूझ रखा तुमसे diameter वगरा सब एक में ही है बताओ भी क्या लग रहा है तुम्हें आ रहा है इतना से तो कर सकते हो तुम्हारा हम से A का 4 A का क्या है भी? N है न? N है और B का Q A का N और B का Q यह दोनों तो आ रहे हैं तुम्हारे answer ठीक है अब आगे चलो अब पूछा है तुमसे diameter of mitochondria तो diameter जो mitochondria का होगा वो यह वाला होगा तो C का L answer D answer D आ रहा है सबका answer D आ रहा है ठीक है अब आगे सुनो the number of chloroplast varies from 1 per cell in एक किसमें मिलती है ठीक है ठीक है answer B आ रहा है ना answer क्या जाएगा B जाएगा answer बात समझ में आगे सबकी answer क्या जाएगा भई B next यह लोग फिर से आगे पहले वाला एक question यह तो अभी हमने just किया था यार यह हमने just किया था answer D आ रहा है ना सबका D आया था उस वक्त D आया था 1-2-1 1-2-1 simple था चलो next यह पड़ो read the following statement and find out the incorrect statement incorrect बताओ कौन सा है incorrect बताओ कौन सा है यह चीज हमें जाननी है आगे फोटो सिंतेसिस में पढ़ेंगे इसे हम कि जो ग्रैना है प्लास्टिड में ग्रैना की अगर बात करें तो ग्रैना में dark reaction नहीं चलती थाला कॉयट में वहाँ पर light reaction चलती है और अस्ट्रोमा की बात करें तो वहाँ पर dark reaction चलती है यह पता होना चाहिए यह चीज ठीक है अस्ट्रोमा में क्या चलती है dark reaction चलती है और थाला कॉयट में light reaction चलती है answer D majority of the chloroplast of the green plants are found in बस एक ही चीज है हमारा आचुका है मेजोफिल cells में read the following statement and find out the correct statement हाँ correct statement हमसे पूछा है mitochondrion is typically sausage shape the inner compartment of the mitochondrion is called stroma mitochondrion and bacteria both divide by fusion chromoplasts have fat in soluble keratenoid pigment fat soluble था भई plastics are found in all plant cells and glenoids A C E A C E answer D आ गया ना which is mismatched which is mismatched which is mismatched जल्दी से बताओ which is mismatched amyloplast protein मिलेगा क्या तो यह तो mismatch है पहले ही तो मिल गया मैं which is mismatch तो पहला amyloplast की बात करें तो यहां पे protein नहीं कर्भोहिड्रेट होना चाहिए था ठीक है भई अगर बात करें हम एक सेकंड हाँ यहीं से हम लोग मिलेंगे कब मिलेंगे चलो मिलेंगे हम लोग 37 हुई है ना 355 में मिलेंगे ठीक है 355 पे कुछ भी जल्दी जल्दी दिखाओ जल्दी जल्दी दिखाओ 355 में मिलेंगे ज़ादा देर की बात है नहीं अब छोटी-छोटी टॉपिक बचे हैं बस मेंली निकलियस बचा हुआ है हमारा बड़ा टॉपिक और जो तुम्हें समझना है थोड़ा सा सेंट्रोसुम, सेंट्रियोल वगएरा ठीक है तो मिलेंगे तीन बज कर पच्पन मिनेट पे मिलेंगे ठीक है जल्दी कुछ भी एक खाना पीना जल्दी से खा गर आओ अंतिम युद्ध की तैयारियां चल रही है ठीक है अंतिम युद्ध में आखरी पड़ाव में पहुचे हैं पहले दिन में समझ गया है जल्दी समिल तर तीन बज कर तक्सपन मिनेट पाथ ओके अंतिम आगयोप राओव झाली बज़ाव में भी बज़ाव में पाथ लाव को खाओ़ाव में एक है यो खफ़वा पूशिता आख़गाव युद्ध में एक वड़बाव Permाव्योपाव झाल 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 झाल